Welcome to AEC Plus digital platform of advance engineering classes. 4 दिसंबर 2023 बस आने ही वाला है आपका SSC JE mains का एग्जाम, और मैं मान के चल रहा हूं कि आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो गई होगी। आपकी प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए हम लाए थे शौर्य सीरीज। शौर्य सीरीज में मैंने soil mechanics सब्जेक्ट लिया है। मैंने जीरो से स्टार्ट किया, सॉइल प्रॉपर्टीज से आपको सॉइल स्टेबलाइजेशन लास्ट यूनिट तक लेकर आया। मैंने सारे क्वेश्चंस डिस्कस किए जो प्रोबेबिलिटी रखते हैं SSC JE mains में आने के, और मैंने क्या किया, आपको एक असर्शन रीजनिंग का अलग से एक टॉपिक जो lectures लेके दिए हैं, जिससे कि आपका काम आसान हो गया, आपको अब भटकने की आवश्यकता नहीं है। क्यों? मैंने आपके लिए क्या किया है, गेट ईएसई के वो क्वेश्चंस जो आ सकते हैं उनको कराया, और टीसीएस का पूरा पैटर्न एनालाइज किया है, जो all over India TCS paper करा रही है उसको मैंने एनालाइज किया, उसके क्वेश्चंस मैं लेकर आया और शौर्य सीरीज में मैंने आपको प्रैक्टिस कराई है। और ये असर्शन रीजनिंग का तीसरा सेशन है, दो सेशन मैं ले चुका हूं। असर्शन रीजनिंग को लेकर बच्चों के माइंड में बहुत सारे डाउट्स हैं, सर ये नया बला क्या आ गई है, इसको कैसे करना है, इसको ये तो ईएससी में क्वेश्चंस आते हैं, नहीं ये टीसीएस ने अपने फेवरेट बना लिए हैं। अब टीसीएस पूछ रहा है ऐसे क्वेश्चंस, तो आपको ऐसे क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करके जाना है। चलिए, क्या आपको क्या करना है, आपको वही कि अपने शॉर्ट नोट्स उठा लीजिए, कोई भी बूस्टर या फिर हैंडबुक है वो उठा लीजिए और उठकर बैठ जाइए। अगर मैं मेहनत कर रहा हूं तो आपको भी मेहनत करना है, ऐसा नहीं कि आप लेटे हैं पड़े हैं सर बोलते जा रहे हैं समझ आता जाएगा, ऐसे में तो पेपर सिंपल हो जाना है। चलिए चलिए देखते हैं, आगे बढ़िए। ऐसे बच्चे जो चाहते हैं कि सर क्या आप हमें कांस्टेंट सपोर्ट कर सकते हैं, क्यों कि सर एग्जाम बहुत पास है, हमें सब्जेक्ट रिवीजन की जरूरत है। अगर आपको सब्जेक्ट रिवाइज करना है तो AEC Plus app पर हमने क्या किया है, practice plus revision batch launch किया, जिसमें क्या है रिकॉर्डेड lectures हैं, आप सब्जेक्ट को थॉरली रिवाइज कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या चाहिए, प्रैक्टिस सेशन मिल जाए। 300 प्लस क्वेश्चंस हमने हमने इसमें दिए हैं, तीन तीन सौ नहीं तीन हजार प्लस क्वेश्चंस हमने दिए हैं। ये कौन से क्वेश्चंस, वो क्वेश्चंस जो SSC JE mains के लेवल के हैं। गेट ईएसई को हमने एनालाइज किया, टीसीएस के क्वेश्चंस हैं, कैलकुलेटर यूजेबल क्वेश्चंस हैं, असर्शन रीजनिंग वाले क्वेश्चंस हैं और स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चंस हैं। पूरा पैकेज आपको मिल गया। अब आपको चाहिए कि टेस्ट लगाने मिले तो 100 प्लस टेस्ट, जिसमें सब्जेक्ट वाइज टेस्ट तो है ही, और 20 क्या है, 20 फुल लेंथ टेस्ट हैं। आप जब इतना सब कर लोगे, इतने टेस्ट लगा लोगे, आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। बस ईमानदारी से आपको फॉलो करना है। हमने पूरी मेहनत की आपके साथ, आपको मैंने पूरा सब्जेक्ट पूरा सब्जेक्ट वन क्वेश्चन से लेकर आज मैं करीब 400 क्वेश्चन करा करा दूंगा आपके लिए, और पूरा सब्जेक्ट रिवाइज कर दिया। आपको बस क्या करना था, रिवीजन करना था, और अभी भी टाइम है, आप रिवाइज कर लीजिए, आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। आप एक बात बताइए, जिसका प्री नहीं हुआ है उससे पूछिए, उससे पूछिए कि कैसा लगता है। आपको चांस मिला है, यहीं पर सिलेक्शन लीजिए और आगे बढ़िए। चलो आगे बढ़ते हैं अपने सेशन पर। असर्शन रीजनिंग का थर्ड पोर्शन है और ये लास्ट सेशन है हमारे soil mechanics का, ठीक है। चलिए क्वेश्चन क्या कह रहा है 361, saturated fine as well as medium sands of uniform particle size are most susceptible to liquefaction. अब ये टर्म लिक्विफैक्शन हमने सर कितनी बार डिफाइन किया है, कितनी बार, फिर से सुनिए, फिर से सुनिए। लिक्विफैक्शन क्या है, इंटरव्यूज के फेवरेट टर्म है, फेवरेट मतलब पूछे पूछते ही कि लिक्विफैक्शन में और क्विक सैंड में डिफरेंस बताइए, तो लिक्विफैक्शन में आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, सुनिए। क्या होता है कि जब अर्थ के अर्थ सरफेस के नीचे जो स्ट्रेटास हैं या टेक्टोनिक प्लेट्स हैं उनका मूवमेंट हो या फिर सॉइल पर कोई डायनेमिक लोडिंग लगे तो क्या होगा sir, pore water pore water move करने की कोशिश करेगा। पोर वाटर मूव करने की कोशिश करेगा तो क्या जनरेट होगा, पोर वाटर प्रेशर जनरेट हुआ। पोर वाटर प्रेशर जब जनरेट हुआ ये ऊपर की तरफ आया। अब ये सॉइल का जो सॉइल ग्रेन्स जो इफेक्टिव स्ट्रेस लगा रहे हैं उसको रिड्यूस करेगा, या फिर ऐसे बोल लो जो सॉइल है उसका सबमर्ज वेट है उसको डिक्रीज करने की कोशिश करेगा। कैसी सॉइल सर, ये लूज सैचुरेटेड सैंड में होता है। किसमें, लूज सैचुरेटेड सैंड या फाइन सैंड में होता है। ये कभी क्ले में नहीं होती लिक्विफैक्शन, कभी भी क्ले में नहीं होगा, कभी भी ग्रेवल्स में नहीं होगा या बोल्डर्स में नहीं होगा। कहां होगा, लूज सैचुरेटेड सैंड में होगा। समझ में आई बात, डेंस सैंड में भी नहीं होगा, ठीक है। चलिए, लूज सैचुरेटेड सैंड की प्रॉपर्टी है लिक्विफैक्शन। तो क्या हुआ, इफेक्टिव स्ट्रेस जीरो होने लगा। जब इफेक्टिव स्ट्रेस जीरो हो ही गया तो इसकी शियर स्ट्रेंथ सॉइल की जो लूज सैचुरेटेड सैंड है उसकी शियर स्ट्रेंथ क्या हो गई, जीरो। जब ये शियर स्ट्रेंथ जीरो हो गई तो सॉइल का पार्टिकल मूव कर जाएगा किसके साथ सर, पानी के साथ फ्लो करने लगेगा। ये क्या प्रोसेस, इस प्रोसेस को क्या बोलोगे आप, लिक्विफैक्शन बोलोगे। क्विक सैंड से कैसे डिफरेंट है, क्विक सैंड में सीपेज प्रेशर के कारण इफेक्टिव स्ट्रेस जीरो हो रहा था। लिक्विफैक्शन में जो टेक्टोनिक प्लेट्स का मूवमेंट, अर्थक्वेक या फिर डायनेमिक लोडिंग के कारण क्या हो रहा है, पोर वाटर प्रेशर, उस कारण से इफेक्टिव स्ट्रेस जीरो हो रहा है। तो ये किस कारण से है कि फाइन सैंड में पानी को रिलीज हो जाता, अगर पानी निकल जाता फाइन सैंड से तो पोर वाटर प्रेशर ही नहीं बन पाता, और वो नहीं बनता तो आपकी सॉइल क्या मूव नहीं करती पानी के साथ। तो क्या परमेबिलिटी पर डिपेंड कर रहा है क्या? हाँ सर, जिसका परमेबिलिटी कम है मतलब पानी रिलीज नहीं हो पा रहा, एक्सपेल आउट नहीं हो पा रहा, तो पानी जब एक्सपेल आउट नहीं हो पा रहा है तो इसका मतलब क्या कि इसकी परमेबिलिटी कम है, इस कारण से लिक्विफैक्शन की टेंडेंसी बढ़ जाती है। तो पढ़ो स्टेटमेंट टू क्या बोल रहा है, fine particles are reduce the permeability which is a prime factor for liquefaction. यही तो हमने अभी बात करी, जो फाइन सैंड पार्टिकल्स रहेंगे उनकी परमेबिलिटी बहुत कम होती है, जिस कारण से पानी एक्सपेल आउट नहीं हो पाएगा, लिक्विफैक्शन की प्रॉब्लम हो जाएगी। तो स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू इंडिविजुअली करेक्ट है, अपने में भी सत्य कथन है, और statement two is a better explanation explanation of statement one. Okay, तो ये option number A is correct. समझ में आई बात? चलिए आगे बढ़िए। एक सेकंड, गर्मी क्यों लग रही है?
देखिए क्या बोल रहा है, ये ये गलत दिया है। ओके चलिए आगे बढ़िए, क्या दिया है 362 बोलता है कि cohesion and angle of internal friction are shear strength parameters of soil. जो कोहेजन होता है और angle of friction shear strength parameter होते हैं, ये तो सर हम इनसे खेलते हैं, इनको तो हमने सवालों में कितना यूज किया है। सी और फाई शियर स्ट्रेंथ पैरामीटर है। हाँ क्यों, हम जानते हैं कि शियर स्ट्रेंथ कैसे डिफाइन होता है, C plus sigma N bar tan phi. ये टर्जागी ने बताया था। हाँ sigma N bar effective stress का, सी का और फाई का फंक्शन है क्या शियर स्ट्रेंथ, तो शियर स्ट्रेंथ पैरामीटर है क्या, हाँ है, तो ये बात तो करेक्ट है। फिर बोल रहा है cohesion is zero for pure sand, इतना तो ये तो मतलब बेसिक है, बेसिक है ये सॉइल का, तो C is zero for coarse किसके लिए, सैंड के लिए, और angle of internal friction phi is zero for pure clay के लिए। ओके ये दोनों चीजें तो बेसिक हैं, दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली सही हैं क्या, हाँ सर दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली करेक्ट है, लेकिन लेकिन ये इसको एक्सप्लेन कर रहा है क्या, एक्सप्लेन कर रहा है क्या, नहीं, ये ये स्टेटमेंट टू स्टेटमेंट वन को रीजन ही फाइट नहीं कर रहा, रीजन नहीं दे रहा, इसलिए ये ऑप्शन तो बी करेक्ट होगा। दोनों स्टेटमेंट सही लेकिन रीजन नहीं है स्टेटमेंट टू स्टेटमेंट वन का। बात समझ में आई क्या, हाँ सर। देखिए चलो आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। क्वेश्चन नंबर 363 क्या कह रहा है, statement one, the inclination of the resultant stresses with normal can exceed angle of repose, can exceed angle of repose. नया टर्म आया क्या, एंगल ऑफ रिपोज एक नया टर्म आया। पहले समझो ये क्या होता है। देखो किसी भी सरफेस पर, सॉइल की सरफेस पर देखिएगा, ये सॉइल की सरफेस है, सरफेस है, उस पर ये नॉर्मल स्ट्रेस लग रही, ओके सर ये नॉर्मल स्ट्रेस लग रही है, एक मिनट नॉर्मल स्ट्रेस मैं दूसरे कलर से दिखाता हूँ। ये देखो ये नॉर्मल स्ट्रेस लग रही है, ये नॉर्मल स्ट्रेस लग रही है, और ये क्या लग रही है सर, ये शियर स्ट्रेस लग रही है। ओके ये हो गया आपका शियर स्ट्रेस और ये हो गई आपकी नॉर्मल स्ट्रेस, ठीक है। इनका जब हम रिजल्टेंट निकालेंगे, इनका रिजल्टेंट निकालेंगे तो रिजल्टेंट कैसे निकलेगा सर, ये हो गया इसका रिजल्टेंट, ये हो गया आर रिजल्टेंट। ओके ये रिजल्टेंट दोनों का जो रिजल्टेंट फोर्स रहेगा, रिजल्टेंट फोर्स रहेगा वो नॉर्मल स्ट्रेस से, नॉर्मल स्ट्रेस से जो जो एंगल बनाएगा, जो एंगल बनाएगा उसको बोलते हैं हम एंगल ऑफ ऑब्लिक्विटी। क्या बोलते हैं sir, angle of obliquity and represented by beta. तो ये जो बोल रहा है अडॉप्टिंग ओल्ड ओल्ड टर्मिनोलॉजी, इसका मतलब इसको हम बीटा से रिप्रेजेंट करेंगे। तो the inclination of the resultant stress with normal, इसके लिए हम एक टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं, क्या बोलते हैं इस टर्म को, बोलते हैं angle of, angle of obliquity. क्या, एंगल ऑफ ऑब्लिक्विटी। ओके ठीक है सर।
अब जो एंगल ऑफ ऑब्लिक्विटी, ये जो रिजल्टेंट स्ट्रेस का एंगल है विथ नॉर्मल, ये जो बढ़ते बढ़ते मैक्सिमम पर पहुंच जाएगा तो सॉइल क्या हो जाएगी सर, फेल हो जाएगी। सॉइल क्या फेल हो जाएगी, फेलियर होने लगेगा सॉइल में। समझ में आई? तो ये रिजल्टेंट का रिजल्टेंट जो एंगल में बना रहा है किससे, नॉर्मल स्ट्रेस से, वो जब मैक्सिमम हो जाएगा तो सॉइल फेल हो जाएगी। और उस मैक्सिमम एंगल को क्या बोलते हैं सर, उस मैक्सिमम एंगल को हम बोलते हैं एंगल ऑफ रिपोज। रिजल्टेंट जो नॉर्मल स्ट्रेस से मैक्सिमम एंगल बनाता है जिस पर सॉइल फेल होती है, उस एंगल को बोलते हैं हम एंगल ऑफ रिपोज। तो क्या हम ऐसा लिख सकते हैं क्या sir, beta max maximum beta is equals to phi, और फाई क्या है सर, एंगल ऑफ रिपोज। ये ओल्ड टर्मिनोलॉजी जो हम यूज ही अभी भी यही यूज हो रहा है, तो फाई एंगल ऑफ रिपोज को हम रिप्रेजेंट करते हैं। तो बीटा मैक्स क्या हो जाएगा सर, फाई। तो आप एक बात बताइए, बीटा की वैल्यू कभी भी ज्यादा नहीं होगी, ज्यादा नहीं होगी किससे, फाई से ज्यादा नहीं होगी, क्योंकि फाई वो मैक्सिमम एंगल है जिस पर सॉइल फेल हो जाएगी। और ये कौन किसके बीच में बन रहा है, ये रिजल्टेंट स्ट्रेस और नॉर्मल स्ट्रेस के बीच में बन रहा है। तो पहला स्टेटमेंट क्या लिखा है पढ़िए, the inclination of the resultant stress with normal stress normal can exceed angle of repose. ये इंक्लिनेशन एंगल ऑफ रिपोज से ज्यादा हो सकता है, नहीं, ये तो अभी मैंने बताया बीटा मैक्स से तो ज्यादा नहीं हो सकता, तो स्टेटमेंट गलत। और जब ये स्टेटमेंट गलत तो इसका मतलब क्या, इसका मतलब option number D is correct, क्योंकि स्टेटमेंट वन इज फॉल्स, उसका गलत होते साथ ही स्टेटमेंट डी सही हो जाता है। यही तो खासियत है असर्शन रीजनिंग की। और एक चीज और, एक चीज और, चलिए मैं आगे बता दूंगा, वैसे तो मैंने पहले पहले उससे बताया है, पहले असर्शन रीजनिंग के वीडियो से बताया, ये दोनों स्टेटमेंट आप बीच में बिकॉज लगाकर पढ़ोगे तो आपको इजीली पता चल जाएगा रीजन है कि नहीं। यहाँ तो रीजन है, ये पता करने की जरूरत ही नहीं है। क्यों नहीं है सर जरूरत? इसलिए जरूरत नहीं है क्योंकि पहला स्टेटमेंट ही गलत हो गया। आप दूसरा पढ़ लो क्या, statement two, the ratio of the difference between greatest and least intensities of pressure, मतलब ग्रेटेस्ट इंटेंसिटी मतलब सिग्मा वन माइनस सिग्मा थ्री, इनका डिफरेंस और रेशियो किसके साथ, to their, to their sum can not exceed, इसके डिफरेंस का इसके सम से ratio can not exceed the sine of the angle of repose. बहुत प्यारा स्टेटमेंट है ये, ये बिल्कुल सोलह आना सत्य बात है कि इन दोनों का रेशियो, इन दोनों का रेशियो, एक मिनट, सॉरी सॉरी एक मिनट, कलर सेलेक्ट नहीं हुआ। देखिए इन दोनों का रेशियो साइन फाई से angle of sine of repose से ज्यादा नहीं होना चाहिए, सही बात है। तो ये statement two is correct, statement two is correct, so option number D is correct. समझ में आती है बात? चलिए आगे बढ़े। ओके, ये क्या, ये ये गलत दिया हुआ है, एक मिनट एक मिनट रुकना, ये गलत है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 364 क्या बोल रहा है, प्रिंटिंग मिस्टेक हो जाती है कभी कभी कभी। 364 बोल रहा है anchored sheet pile wall is supported near its top by rods और cables anchored in soil, anchored in soil. तो देखो क्या बोल रहा है ये, ये अगर एक सॉइल है, ये सॉइल का लेव-, ग्राउंड लेवल है, ओके, इसके नीचे क्या है, सॉइल है। अगर एक शीट पाइल है, एक शीट पाइल आपने ली, ये मान के चलिए क्या है, शीट पाइल है, तो इसको एंकर्ड शीट पाइल कब बोलोगे भाई? इसको सर एंकर्ड शीट पाइल हम जब बोलेंगे जब ये, ये सॉइल एंकरेज प्रो, एंकरेज होगी। ये कहां पर, ये, ये, ये सॉइल में एंकर कर दी गई, इसके टॉप को क्या बांध दिया गया, किससे, केबल से या रॉड से। ये एंकर कर रही है इसको, हाँ सर कर रही है, तो इसको क्या बोला गया सर, इसको बोला गया एंकर्ड शीट पाइल। समझ में आई बात? चलिए ठीक है। तो on the basis of behaviour, मतलब कैसा यूज है उसके हिसाब से आपने पाइल को क्या कर दिया, क्लासिफाई। इधर बोल दिया आपने इसे एंकर्ड शीट पाइल। ऐसी कई पाइल आगे बढ़ते जाएंगे, पाइल के और भी मतलब प्रकार आपको पता चलते जाएंगे, टाइप्स पता चलते जाएंगे। देखो Anchored sheet pile wall is supported near its top by rods or cables anchored in soil. Yes sir, ये बात बिल्कुल सही है, ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट क्या लिखा है, the anchors anchor system reduction reduces the depth of penetration and the thickness of the section of pile. तो एक बात बताइए कि हम जो डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन ऑफ पाइल को जो हम उसकी थिकनेस क्यों करते हैं सर? क्योंकि हम ज्यादा से ज्यादा स्टेबल बना पाए स्ट्रक्चर। जितनी ज्यादा डेप्थ होगी उतना ज्यादा सुपर स्ट्रक्चर को क्या कर पाएंगे सर हम, तो उतना ज्यादा सुपर स्ट्रक्चर को हम क्या कर पाएंगे सर, ज्यादा अ, मजबूत बना पाएंगे। या फिर जो शीट पाइल का काम क्या होता है, शीट पाइल का काम होता है सर कि जो इस साइड से लेटरल लोड लग रहा है, लेटरल लोड लग रहा है उसको रजिस्ट करना। और जितना ज्यादा डेप्थ तक आप शीट पाइल दोगे उतनी ज्यादा ज्यादा क्या इसकी स्टेबिलिटी रहेगी। हाँ, जितनी ज्यादा थिकनेस आप शीट पाइल की दोगे उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी होगी। क्यों? क्योंकि इस साइड इस साइड ये प्रेशर या लोड उसको मूव नहीं करा पाएगा। लेकिन अगर उसको एंकर्ड कर दिया आपने, ऊपर से ही आपने अच्छा खासा सपोर्ट दे दिया टॉप से, तो क्या ये इसको अनस्टेबल कर पाएगा क्या, इसको इस साइड मूव करा पाएगी क्या, शीट पाइल वॉल को, शीट पाइल को मूव करा पाएगा क्या? नहीं करा पाएगा। इसलिए अगर हम एंकरेज प्रोवाइड कर देते हैं तो क्या होता है, अगर हम एंकरेज, एंकरेज प्रोवाइड कर देते हैं तो जरूरी नहीं है कि हम ज्यादा डेप्थ तक प्रोवाइड करें और ज्यादा थिकनेस वॉल की दें। तो आप एक बात बताइए, स्टेटमेंट सही लिखा है क्या? हाँ, पढ़ो फिर से क्या दे, दे रहा है कि the anchor system reduces the depth of penetration of and the thickness of section of pile, मतलब डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन और थिकनेस ऑफ सेक्शन को रिड्यूस कर देता है एंकरेज सिस्टम। तो ये बात भी सही है। ये बात इसका इस, ये वाली बात जो रीजन है एक्सप्लेन कर रहा है क्या? नहीं। आप एक देखिए उल्टा लिखा है क्या? अगर रीजन असर्शन की जगह लिखा होता तो आप बिकॉज लगा के पढ़िए। देखो क्या, the anchor system reduces the depth of penetration and the thickness of the section pile बिकॉज, क्योंकि anchored sheet pile wall is supported near its top by rods और केबल्स एंकर्ड इन सॉइल। क्योंकि एंकर्ड पाइल जो रहती है वो क्या रहती है सर, वो सपोर्ट रहती है केबल से या फिर केबल से या फिर रॉड से, इसलिए हम उसकी डेप्थ, इसलिए हम उसकी डेप्थ और पेनिट्रेशन और थिकनेस को कम रख सकते हैं। तो ये इसका रीजन नहीं है, ऊपर वाला इसका रीजन है। तो दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली करेक्ट है, लेकिन रीजन उल्टा लिखा है, तो ए ऑप्शन पे टिक नहीं करेंगे, हम क्या कहेंगे option number B is correct, क्योंकि दोनों इंडिविजुअली करेक्ट हैं लेकिन रीजन एक्सप्लेन नहीं कर रहा है असर्शन के लिए। समझ में आती है बात? चलिए आगे बढ़िए, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 365 क्या बोल रहा है आप? Passive earth pressure is always greater than the earth pressure at rest and active earth pressure. कितने सवाल लगाए हमने अर्थ प्रेशर वाले को चैप्टर में, ये तो इसका क्या था, बिल्कुल रूट्स थी। कैसा मैं आपको बता रहा था कि बार बार मैंने बताया था passive earth pressure, passive earth pressure is greater than earth pressure at rest which is greater than earth pressure at, sorry active earth pressure. इसको मैं बता रहा था क्यों, अब मैंने आपको बताया था एक्टिव अर्थ प्रेशर क्या है सर। एक्टिव अर्थ प्रेशर है कि ये जब अगर सॉइल है और ये वॉल है, आपका स्ट्रक्चर है, ये जो सॉइल की जो अर्थ फिल है मेरे इस हाथ के नीचे अर्थ फिल है, ये पाइल पर क्या कर रही है सर, सॉरी वॉल पर क्या कर रही है, एक लेटरल फोर्स लगा रही है सर। जब <coughs> सॉरी ये जब लेटरल फोर्स लगा रही है तो ये wall away from backfill move कर रही है, हाँ सर कर रही है। तो ये एक्चुएटिंग स्ट्रक्चर कौन सा है, एक्चुएट कौन सा हो रहा है, ये बैकफिल एक्चुएट हो रहा है। और ये क्या रजिस्ट करने के लिए कौन सा था, रजिस्ट करने के लिए सर, रजिस्ट करने के लिए वॉल थी, तो ये रजिस्टिंग स्ट्रक्चर तो अब मूव कर गया क्योंकि एक्चुएट कर रहा था क्या, बैकफिल। तो क्या हुआ सर, ये स्ट्रेंथ एक्टिव अर्थ प्रेशर के केस में एक्टिव अर्थ प्रेशर की जो रहता है वो डिक्रीज इस इसमें कम रहता है as compare to what, as compare to at earth pressure at rest as well as earth pressure at passive stage. Okay, तो अर्थ प्रेशर एट रेस्ट का क्या मतलब, ये वॉल अपनी ही पोजीशन में रहे, ना ही ये अवे फ्रॉम बैकफिल मूव करे, ना ही टुवर्ड्स बैकफिल मूव करे, अपनी ही पोजीशन में रहेगा, तो उसको बोलते हैं पी नॉट, मतलब earth pressure at rest. PP, PP क्या, earth passive earth pressure, passive earth pressure का मतलब क्या, when wall moves towards, when wall moves towards the backfill, towards backfill क्या करे, वॉल मूव करे तो क्या होगा सर, एक्चुएटिंग एलिमेंट अब क्या है, एक्चुएट करने मतलब मूव करने वाला, अब स्ट्रक्चर मूव कर रहा है, ये वॉल क्या है, एक स्ट्रक्चर है, ये मूव कर रहा है, रजिस्ट कौन कर रहा है सर, रजिस्ट कर रहा है क्या, रजिस्ट कर रहा है आपका बैकफिल। जब रजिस्ट कर रहा है तो ये कंप्रेशन होगा क्या, हाँ सर कंप्रेशन हो, और पार्टिकल्स पास आ जाएंगे, हाँ सर आ जाएंगे, तो क्या प्रेशर ज्यादा, प्रेशर ज्यादा होगा क्या, हाँ, तो passive earth pressure, passive earth pressure ज्यादा as compare to, as compare to sorry earth pressure at rest and which is, which is greater than Earth pressure at active stage और फिर एक्टिव अर्थ प्रेशर से ज्यादा। बात समझ में आती है? हाँ सर, तो पढ़ो, passive earth pressure is always greater than the earth pressure at rest and active earth pressure. Yes sir, because कैसे पढ़ना है आपको, बिकॉज बीच में क्या पढ़ना है sir, because in passive state the structure becomes the actuating element. Yes, actuating element का मतलब क्या, मूव करेगा, मूव करेगा। कौन सा स्ट्रक्चर मूव करेगा ना, हाँ कहां मूव करेगा, towards, towards, and soil becomes the resisting element. कौन रेजिस्ट करेगा सर, एक्चुएटिंग मतलब मूव करेगा, कौन सा, अब स्ट्रक्चर मूव करेगा टुवर्ड्स द रेजिस्टिंग एलिमेंट। उसमें क्या हो रहा था सर, रेजिस्ट तो वॉल कर रही थी, लेकिन एक्टिव के केस में क्या हो रहा था, वॉल तो रेजिस्ट कर रही थी लेकिन मूव कर रहा था क्या, क्या मूव कर रहा था सर, सर मूव कर रहा था आपका अर्थ फिल या सॉइल, जिसके कारण से वॉल मूव्स अवे, जो structure moves away the backfill होने लगा था, इसलिए एक्टिव अर्थ प्रेशर कम था। लेकिन यहाँ उल्टा है, actuating element is structure and resisting element is earth fill या फिर सॉइल। सो क्या हो जाएगा, इसलिए पैसिव अर्थ प्रेशर ज्यादा होता है। तो दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली भी करेक्ट है और सेम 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 केस क्या, सॉरी सेम नहीं, सिमिलरली कि क्या होगा कि ये statement statement sorry reason correct explain करेगा किसको, असर्शन को करेक्ट एक्सप्लेन करेगा। So option number A is correct. बात समझ में आई क्या आपके लिए? चलिए चलिए आगे बढ़िए, ये गलत दिया है यार, प्रिंटिंग मिस्टेक है। चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन 366 क्या कह रहा है, basement walls and bridge abutments are usually designed for earth pressure at rest. तो एक बात बताइए, आपने बेसमेंट जो आपने देखा होगा, बेसमेंट पार्किंग्स देखी होंगी, या फिर उसने बोला ब्रिज अबटमेंट्स कैसा होता है, देखिए ये क्या गया, एक अगर ये ब्रिज है, एक अगर ये ब्रिज गया है, तो ये जैसे मान के चलिए ब्रिज गया है, तो यहाँ पर जो पियर्स लगे होंगे इन या अबटमेंट्स खंबे रहते हैं, इनके लिए क्या बोलते हो आप, अबटमेंट्स बोलोगे। ऐसे ही सिमिलरली अगर यहाँ से रोड गई है, इधर पे क्या है सर, ऐसे मान के चलो कि इधर स्ट्रक्चर है रोड के, मैं आपकी तरफ मान लो, आपकी तरफ मान लो क्या स्ट्रक्चर है, क्या है बेसमेंट स्ट्रक्चर है, ऊपर से क्या गई है, रोड गई है, तो नीचे क्या पार्किंग है, फॉर एग्जांपल पार्किंग है। तो एक बात बताइए, ये जो क्या है, ये जो रोड है और बेसमेंट की क्या स्लैब भी होगी? हाँ सर स्लैब भी होगी। सर जब ये स्लैब होगी तो क्या करेगी, इसको ऊपर से सपोर्ट करेगी, इस साइड आपकी तरफ आके क्या होगा, एक स्लैब बनी, ऊपर से सपोर्ट करेगी क्या? हाँ सर सपोर्ट करेगी। किसको, अबटमेंट्स को या बेसमेंट वॉल को सपोर्ट करती है? हाँ सर करती है। तो क्या बोल रहा है, basement walls and bridge abutments are usually designed for earth pressure at rest. हाँ क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि इनका ना मूवमेंट टुवर्ड्स बैकफिल हो और ना ही इनका मूवमेंट अवे फ्रॉम बैकफिल हो, ये हम चाहते हैं। तो ये हम at rest, at rest position में डिजाइन करना चाहते हैं। तो yes of assertion is correct. बात समझ में आती है। चलिए रीजन आर क्या बोलता है कि these are usually not restrained by the floor slab and by the deck structure at their bases. Not, ये वर्ड गलत लिखा है, ये वर्ड गलत है। क्यों? कि ये तो रिस्ट्रेन्ड रहते हैं फ्लोर स्लैब से, ये जो अबटमेंट्स रहते हैं इनके, इनको फ्लोर स्लैब से, ये जो ब्रिज है एक्ट एज अ फ्लोर, या फिर आप जब उसकी बेसमेंट की बात करोगे तो इसमें जो स्लैब रहेगी इस साइड आपकी तरफ जो स्लैब आ रही है वो क्या करेगी sir, slab act as a restraint. Yes, तो रिस्ट्रेंट रहते हैं ना कि नहीं रहते। तो ये स्टेटमेंट तो यही गलत हो गया। तो जब असर्शन अकेला सही होता है तो C is our correct answer. ये तो यूनिवर्सल है, ये तो हम जानते हैं। चलिए, अरे यार रुको रुको, शायद देखो देखो क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, इधर देखो प्रिंटिंग में क्या हुआ है कि पहले क्या हुआ है, पहले आंसर्स आ गए हैं, उसके बाद क्या हुआ है कि क्वेश्चन आया है। तो आप कंफ्यूज नहीं होइएगा कि ये 366 का पीछे ही आंसर उसने सी दे के रखा है। समझ में आती है बात? चलिए आगे बढ़िए, आगे बढ़िए। क्या बोल रहा है असर्शन ए, क्या बोलता है, the earth pressure at rest is greater than active pressure, active pressure but less than passive earth pressure. ठीक है, फिर से भैया वही बात आई, जो जो अर्थ प्रेशर एट रेस्ट रहेगा वो ग्रेटर देन ज्यादा होता है किससे, एक्टिव प्रेशर से, but less than, but less than ये किससे कम होगा, but less than passive pressure से। समझ में आती है बात? ठीक है सर, तो ये तो अभी आपने बताया था, तो ये बात तो बिल्कुल सही है। आगे पढ़िए क्या, When the wall moves away from backfill from the rest condition, the mobilization of the internal resistance of soil occurs. On the other hand, if the wall moves towards the fill, the shearing resistance builds up. सही बात है, बिल्कुल सही। यही तो बोला था कि जब wall moves away from backfill तो इस जो इस पेन, पेन के नीचे जो सॉइल है, अर्थ फिल है, इसमें मोबिलाइजेशन जनरेट हो जाएगा। तो क्या होगा सर, ये मूव करने लगेगी टुवर्ड्स वॉल। इस कारण से क्या एक्टिव अर्थ प्रेशर कम with respect to earth pressure at rest, and दूसरे केस में क्या wall moves towards, wall moves towards earth fill या फिर सॉइल जो फिल है, तो क्या कंप्रेशन होगा, तो resistance generate, shear resistance generate होगा। उस कारण से क्या होगा सर, पैसिव अर्थ प्रेशर ज्यादा होता है। तो दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली करेक्ट है और रीजन सही एक्सप्लेन कर रहा है असर्शन को, so option number A is correct. बात समझ में आई? चलिए आगे बढ़िए। स्टेट असर्शन क्या, question number 368, the state of earth pressure at rest is the state of equilibrium with zero strain condition. बिल्कुल, कितनी बार ये बात करोगे, कितनी बार बात करोगे, खुद देखो। अभी आपने देखा कि जीरो स्ट्रेन कंडीशन ही तो थी बेसमेंट में या फिर अबटमेंट में, कहीं भी मूवमेंट होना था क्या उसका? नहीं होना था। किसके लिए डिजाइन किया था? अर्थ प्रेशर एट रेस्ट के लिए डिजाइन किया था। वही बोल रहा है कि अर्थ प्रेशर एट रेस्ट के केस में the state of equilibrium with no zero zero strain condition, कोई भी मूवमेंट कोई भी स्ट्रेन नहीं आएगा। ये बात तो बिल्कुल सही है। रीजन पढ़िए, in rest condition neither the wall nor the soil moves. Rest condition में ना ही वॉल मूव करती है ना ही सॉइल मूव करती है। कैसे पढ़ोगे? बीच में बिकॉज लगा के पढ़ोगे, क्योंकि, क्योंकि, क्यों, पहले पहला पहला स्टेटमेंट पढ़ रहा हूं, फिर मैं कंटिन्यूअस कंटिन्यूअसली मैं पढ़ूंगा, कंटिन्यूअस पढ़ूंगा। क्या? The state of earth pressure at rest is the state of equilibrium with zero strain condition because in rest condition neither the wall nor the soil moves. So correct बात है, दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली सही भी हैं और रीजन सही एक्सप्लेन कर रहा है असर्शन के लिए। So option number A is correct. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या बोल रहा है कि रैंकाइंस अर्थ प्रेशर असर्शन है 369 का कि Rankine's earth pressure theory should not be used for concrete retaining walls and Coulomb's theory should not be used for estimating passive earth pressure. पहला तो ठीक है, ये तो बिल्कुल इसका लिखा लिखाया लिखा लिखाया क्या अजम्पशन है कूलम्स का। जब हम थ्योरी पढ़ते हैं, जब भी आप उठाओगे क्या नोट्स उठाओगे, शॉर्ट नोट्स, इसलिए मैं लेके बैठने को कहता हूं बूस्टर में देखिए आप, Coulomb's theory should not be estimating passive earth pressure. Passive earth pressure के लिए ये थ्योरी है ही नहीं कूलम्स थ्योरी, तो ये बात तो मतलब कूलम्स का अजम्पशन ही है, इसको एक्सप्लेन करने की भी जरूरत नहीं है। फिर देखो ऊपर वाला पढ़ो, पहला पार्ट क्या बोल रहा है असर्शन का, Rankine's earth pressure theory should not be used for concrete retaining wall. देखिए क्यों, रैंकाइन का भी अजम्पशन है, दो अलग अलग थ्योरी को कंबाइन करके बता दिया इन्होंने। पहला पार्ट रैंकाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है, क्या रैंकाइन का अजम्पशन है कि रैंकाइन ने वॉल को जो अर्थ जो स्ट्रक्चर की वॉल है, जो अर्थ प्रेस सॉरी जो अर्थ फिल के लिए रिटेन कर रही है, उसकी वॉल उसने क्या बोला, वर्टिकल रहेगी और स्मूथ रहेगी। कैसी रहेगी सर? एक अजम्पशन है इसका, स्मूथ रहेगी। रैंकाइन किसके लिए? ये कोहेजन लेस सॉइल के लिए है रैंकाइन। याद करिए, तुरंत मिलाइए अपने शॉर्ट नोट से बूस्टर में, तुरंत देखिए, रिवाइज करिए। रैंकाइन क्या है? कोहेजन लेस सॉइल के लिए है। और इसने क्या माना था सर? वर्टिकल, वर्टिकल होनी चाहिए वॉल और wall face must be smooth. कैसा स्मूथ होना चाहिए आप बताइए? कंक्रीट का जो फेस रहेगा वो स्मूथ रहेगा क्या? नहीं, वो तो रफ रहता है। तो पहला तो वो वही तो बोल रहा है कि Rankine earth pressure theory should not be should not be used for concrete. Yes, तो पहला पार्ट सही है असर्शन का, दूसरा पार्ट भी सही है। क्यों? कूलम्स का तो ये अजम्पशन ही है कि वो पैसिव पैसिव अर्थ प्रेशर के लिए यूज नहीं है, तो ये असर्शन करेक्ट हो गया। बात समझ में आई? ठीक है।
रीजन पढ़ो। Rankine assumes that, assumed, assumed that the retaining wall has a vertical back. अभी बताया मैंने, अभी बताया कि एक अजम्पशन क्या था, कोहेजनलेस सॉइल के लिए है। दूसरा अजम्पशन क्या है सर, ये वर्टिकल वॉल के लिए, वर्टिकल फेस, वर्टिकल वॉल है और फेस कैसा स्मूथ होना चाहिए, तो ये इतना पार्ट वर्टिकल बैक होना चाहिए, इतना पार्ट तो ये सही है। ओके ओके। अब बोल रहा है कि the and Coulomb assumed that, Coulomb ने ये अज्यूम किया था the resultant reaction should reaction due to earth pressure acts at one third of the height of the wall. बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात। ये अगर वॉल है, ये अगर वॉल है, कौन सी रिटेन कर रही है, इधर अर्थ, अर्थ फिल को रिटेन कर रही है, तो और इसकी हाइट अगर h है, अगर इसकी हाइट h है तो जो रिजल्टेंट रहेगा, रिजल्टेंट रहेगा वो h बाय थ्री डिस्टेंस पर लगेगा वॉल के। ये सही बात है, ये बिल्कुल सही बात है। अर्थ प्रेशर का रिजल्टेंट h बाय थ्री पर लगेगा किसके, वॉल की हाइट अगर h है, तो ये कूलम ने का अजम्पशन है। तो अगर आपको कूलम्स और रैंकाइन अर्थ प्रेशर में इन दोनों थ्योरी, ये जब आप चैप्टर पढ़ोगे दोनों थ्योरी के अजम्पशंस अच्छे से याद करिएगा, याद कर लीजिए, मतलब आप जैसे सात आठ सात उसके हैं, छह करीब उसके हैं, तो ये जब आप इसको लिख लेना, एक बार आंख बंद करिए, ब्लैंक पेपर रिवीजन टेक्निक पता है ना आपको, आपने एक बार पढ़ लिया, फिर आप बस उसको बैठिए ब्लैंक पेपर पर लिखने की कोशिश करिए। अगर आपको लिख लिया आपने तो आपके माइंड में आ गया, तो बस दो तीन बार कर लोगे याद हो जाएगा। बिल्कुल अजम्पशन पर ही क्वेश्चंस बनते हैं, अजम्पशन पर ही सवाल बनेगा। आप दो चार अजम्पशन उन्होंने दो दो, दो पार्ट करके रीजन और असर्शन में लिख दिए उन्होंने, लेकिन एक बात बताइए, चलिए ये भी करेक्ट है रीजन, हाँ, क्योंकि दोनों अजम्पशन है, दोनों पार्ट, ऊपर वाला पार्ट रैंकाइन का अजम्पशन है, यस उसने वर्टिकल फिर बैक माना था, और दूसरा पार्ट कूलम्स का अजम्पशन है, हाँ है। लेकिन एक बात बताइए, ये रीजन एक्सप्लेन कर रहा है क्या असर्शन को? नहीं, क्यों? इंडिविजुअली तो करेक्ट है, क्योंकि ये तो करेक्ट इसके अजम्पशंस लिखे हुए हैं रैंकाइन और कूलम के, लेकिन ये एक्सप्लेन नहीं कर रहा, तो option number B is correct answer. ये तो हमारा सवाल बन गया। आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, आपका काम देखो मैंने तो यहाँ करा दिया, आपका काम खत्म नहीं हुआ, आपको रैंकाइन और कूलम के दोनों के अजम्पशन पढ़ लेने हैं, एक बार गो थ्रू करिए, बन जाएगा, बन जाएगा। चलिए ये फिर एक सेकेंड देखिए, ये मैंने बोला उल्टा है, उल्टा आ गया है, चलिए ठीक है। देखो क्या क्वेश्चन नंबर 370 बोल रहा है, statement one, for a cantilever retaining wall, Rankine's theory of earth pressure may be used. Yes, cantilever retaining wall क्या ये वर्टिकल वॉल है, इधर बैकफिल है, तो हमने तो बोला ही था रैंकाइन का अजम्पशन है ही कि वो वर्टिकल बैक को माना है, तो कैंटिलीवर का वर्टिकल ही बैक होगा, तो cantilever retaining wall may be wall Rankine theory of earth pressure में be used. Yes, ये बात तो बिल्कुल सही है। स्टेटमेंट टू क्या कह रहा है? For a retaining wall with smooth vertical back Rankine theory is appropriate. ऐसी वर्टिकल वॉल जिसका स्मूथ वर्टिकल बैक होगा उसके लिए हम रैंकाइन थ्योरी यूज करेंगे। अब देखो ये आ गया स्मूथ वर्ड, मैंने अभी आपको बताया था, वर्टिकल तो पीछे बता दिया था, स्मूथ भी यूज किया था, तो दोनों statement for what, for Rankine correct है क्योंकि ये अजम्पशंस है। और हाँ ये एक्सप्लेन भी तो कर रहा है, क्यों? क्योंकि बिकॉज, बिकॉज लगा के पढ़ो, दोनों स्टेटमेंट पढ़ो बिकॉज लगा के बीच में कि for a cantilever retaining wall Rankine theory of earth pressure may be used because for a retaining wall with smooth vertical back Rankine theory is appropriate. क्योंकि रिटेनिंग वॉल जिसका वर्टिकल बैक स्मूथ होता है उसके लिए हम रैंकाइन थ्योरी यूज करते हैं, इसलिए, इसलिए ही तो कैंटिलीवर वॉल के लिए रैंकाइन थ्योरी यूज हो रही है। तो बात सही है क्या? हाँ सही है, दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली करेक्ट और second statement explains the statement number one, so option number A is correct. Okay चलिए आगे बढ़िए, क्या बोल रहा है? Assertion A, larger footing settle more than the smaller footings under the same load intensities. सही बात है, बिल्कुल सही बात है। कैसे? देखो बोल रहा है कि जो लार्जर फुटिंग रहेंगी, आपने एक मैंने आपको बताया था इमीडिएट सेटलमेंट का फॉर्मूला, क्या बताया था सर? मैंने बताया था क्यों बे, क्यों बे one minus mu square I T upon E S, ऐसे याद कराया था एक साउंड, साउंड के टर्म में, कैसे क्यों बे one minus mu square I T upon E S, ऐसे याद कराया था ना। तो ये जो बी है, ये जो बी है ये क्या बता रहा है? ये बी साइज, साइज ही तो बता रहा है फुटिंग की, और आई टी क्या बता रहा है सर? ये बता रहा है इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस फैक्टर बता रहा है आईटी, ठीक है। आईएफ भी कई जगह लिखा रहता है, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। चलिए देखो, तो आप एक बात यहां देखिए, जो सेटलमेंट और साइज में डायरेक्ट रिलेशन है, हाँ सर, सेटलमेंट ऑफ इन्फ्लु और इन्फ्लुएंस फैक्टर में भी डायरेक्ट रिलेशन है। जितना ज्यादा, जितनी बड़ी फुटिंग होगी, ऐसे भी जनरल देखो, फॉर एग्जांपल ऐसे लेके चलो, रेत आपने रखी, जितना बड़ी साइज का कोई भी आप ऑब्जेक्ट रेत पर रखोगे तो जो उसकी धंसने की प्रोबेबिलिटी या पॉसिबिलिटी ज्यादा है, हाँ सर है। और जितना छोटा रखोगे उसके नीचे धंसने की पॉसिबिलिटी क्या है, कम है। तो वही तो बोल रहा है कि लार्जर फाउंडेशन या लार्जर फुटिंग में ज्यादा सेटलमेंट होगा as compare to small footing या स्मॉल फाउंडेशन। वही तो है, larger footing settle more than the smaller footings under the same load intensity. So assertion is correct, load intensity same है, ठीक है। चलिए असर रीजन, रीजन क्या बोल रहा है? Size of the pressure bulb depends upon the size of the footing. बहुत सही, बहुत बात सही बात लिखी है, रीजन ही बिल्कुल सही है। क्यों? देखो प्रेशर बल्ब क्या बताया था सर, आइसोबार एक टर्म यूज किया था, बॉयजनेस्क्यूज थ्योरी जब आप पढ़ रहे थे, क्या वर्टिकल स्ट्रेस थ्योरी में आई क्या टर्म मैंने यूज किया था, आइसोबार। प्रेशर बल्ब्स बनाए थे। ये जो प्रेशर बल्ब क्या है सर, ये स्ट्रेस के डिस्ट्रीब्यूशन बिलो द फाउंडेशन को शो करते हैं। स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन बिलो द फाउंडेशन, जितनी बड़ी फाउंडेशन होगी उतना बड़ा स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। क्या? हाँ सर फील कर पा रहे, क्यों? उनका इन्फ्लुएंस ज्यादा होगा उस फाउंडेशन का, सॉइल के जो सॉइल पर इन्फ्लुएंस ज्यादा होगा, इसलिए स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन ज्यादा, स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन ज्यादा, तो इसका मतलब प्रेशर बल्ब भी आपको क्या मिलेगा, बड़ा मिलेगा। तो वही तो लिखा है, size of pressure bulb depends upon the size of the footing. हाँ, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। और इधर बिकॉज लगा के हम पढ़ेंगे तो क्या फील होता है, पढ़िए पढ़िए। Larger footings settle more than the smaller footings under the same load intensity because, क्योंकि size of pressure bulb depends upon the size of the footing. Yes, क्योंकि साइज ऑफ प्रेशर जो बल्ब रहेगा वह साइज ऑफ फुटिंग पर डिपेंड करता है, इसलिए ही तो सेटलमेंट भी क्या होगा सर, ज्यादा होगा जिस भी फुटिंग की साइज बड़ी होगी। बात समझ में आती है? हाँ सर, तो दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली भी सही है और रीजन करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा है असर्शन के लिए। So option number A is correct. Okay, आगे बढ़ूं? चलिए ठीक है, आगे बढ़िए। असर्शन ए 372, क्वेश्चन नंबर 372 का असर्शन पढ़ रहा हूं। Terzaghi's bearing capacity theory overestimates the bearing capacity of footing. Terzaghi ने एक फैमिली इक्वेशन दी थी सर, हाँ दी थी। क्या सर? टर्जागी ने फैमिली इक्वेशन में बोला था QU ultimate bearing capacity होता है CNC plus QNQ plus QNQ plus 0.5 B gamma N gamma. Okay sir, होता है एन गामा। और ये जो Q है सर ये था गामा इंटू DF। ओके, इतना पढ़ा था। एक चीज और पढ़ी थी, एक चीज और पढ़ी थी हमने जब टर्जागी का अजम्पशन हम पढ़ रहे थे तो हमने पढ़ा अगर ये फाउंडेशन है, ये क्या है सर, ये फाउंडेशन है, समझ में आ रही है बात, ये फाउंडेशन है। ओके, ये क्या है सर, ये ग्राउंड लेवल है, ये ग्राउंड लेवल है, ग्राउंड के नीचे ही तो फाउंडेशन आएगी। ओके आ गई। ये क्या है सर, ये फाउंडेशन का लेवल है। एक मिनट, दूसरा दूसरा कलर से बना रहा हूं मैं, रुकिए रुकिए एक मिनट। ये फाउंडेशन का लेवल है। ओके, ये फाउंडेशन का लेवल है। टर्जागी ने क्या किया था, टर्जागी ने क्या किया था कि जो ग्राउंड लेवल और फाउंडेशन के बेस के लेवल के बीच की जो सॉइल है इसका कोई यूज ही नहीं समझा। उसने बोला कि ये इसका जो गामा इंटू डीएफ, ऐसे तो इसका ओवरबर्डन निकालोगे, इसका जो स्ट्रेस है प्रेशर निकालोगे, गामा इंटू डीएफ से निकालोगे। हाँ, उसने इसको निग्लेक्ट कर दिया था, इस सॉइल के रेजिस्टेंस को, शियर रेजिस्टेंस को निग्लेक्ट कर दिया। किसने? टर्जागी ने। कौन से, फिर से बोल रहा हूं, बिटवीन, बिटवीन व्हाट, ग्राउंड लेवल और फाउंडेशन बेस के बीच की सॉइल को क्या किया, निगलेक्ट कर दिया था। तो इसने क्या किया कि जो बियरिंग कैपेसिटी है, बियरिंग कैपेसिटी इसको इसको इसने अंडर एस्टिमेट किया ना। हाँ, बोला इसकी जरूरत ही नहीं है तो भी हम बियरिंग कैपेसिटी निकाल लेंगे किसकी, सॉइल की, इसकी जरूरत ही नहीं है। तो इसने क्या किया, अंडर एस्टिमेट किया। ओवर एस्टिमेट का मतलब क्या है भाई, हमने उसको बहुत बड़ा चढ़ा के मान लिया है, हमने बहुत, जैसे इंडियन टीम ने क्या किया, अपने आप को ओवर एस्टिमेट कर लिया, ओवर एस्टिमेट किया तो भाई हार गए, हार गए ना। तो भाई गामा डीएफ ये तो यही बता रहा है ना कि सॉइल को इसने अंडर एस्टिमेट किया, इसको तो लिया नहीं ना। ओके, तो ये इसने क्या बोला, ये ओवर एस्टिमेट ना लिखा होना था, इधर क्या लिखा होना था सर, अंडर एस्टिमेट लिखा होता तो ये स्टेटमेंट सही होता, असर्शन तो गलत। और जैसे ही असर्शन गलत होता है तो क्या होता है सर, जैसे ही असर्शन गलत होता है तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाता है, क्योंकि आपने पहले से बता के रखा है चारों स्टेट, चारों ऑप्शंस की खासियत क्या है। तो देखिए रीजन पढ़ते हैं क्या, Terzaghi's theory neglects the shearing, वाह वाह वही तो लिखा है, टर्जागी ने निग्लेक्ट कर दिया shearing resistance of rupture surface in the soil above the foundation level. Above the foundation level के ऊपर की जो शियरिंग रेजिस्टेंस था उसको टर्जागी ने क्या किया, निग्लेक्ट कर दिया। इसीलिए इसीलिए क्या हुआ कि उसने अंडर एस्टिमेट की थी बियरिंग कैपेसिटी को, ना कि over estimate. So of reason is correct D, तो हम आंसर पहले ही लगा चुके थे। चलिए आगे बढ़ूं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 373 असर्शन बोल रहा है कि raft foundation are the best type of shallow foundations to support heavy structures. Sir ये तो अब ऐसी यूनिवर्सल बात कह सकते हैं क्या सर, हम जब फाउंडेशन पढ़ते हैं ना और हमारे फील हो गया ये राफ्ट होता क्या है सर, एक मैट जैसा होता है, चटाई जैसा रहता है, किसकी, एक कंक्रीट की पूरी एक मैट बना देते हैं हम। क्यों सर, सॉइल में कई पोर्शंस ऐसे होते हैं जहां उसकी कैपेसिटी, लोड झेलने की क्षमता कम उस पोर्शन पे, दूसरे पोर्शन पे ज्यादा, तो आपको डिफरेंट डिफरेंट कैपेसिटीज मिल रही है ना, सॉइल की लोड झेलने की क्षमताएं उस सॉइल के डिफरेंट पोर्शन पर डिफरेंट होगी। तो क्या होगा, जब कभी लोड उस जगह पर ज्यादा पड़ेगा जहां झेलने की क्षमता कम है तो वहां सेटलमेंट हो जाएगा क्या? हाँ हो जाएगा। तो हमें डिफरेंशियल सेटलमेंट मिलेगा क्या? हाँ सर, डिफरेंशियल सेटलमेंट मिल जाएगा। तो हम इस डिफरेंशियल सेटलमेंट से बचने के लिए क्या करते हैं, पूरी सॉइल पर एक जैसी एक मैट हम बिछा देंगे कंक्रीट की, उसको हम बोलते हैं राफ्ट फाउंडेशन। बात समझ में आई? इसीलिए राफ्ट फाउंडेशन हैवी स्ट्रक्चर्स में या एक्सपेंसिव सॉइल के केस में, जहां मॉन्टमोनलाइट सॉइल में ज्यादा है तो एक्सपेंसिव होगा, वॉल्यूम चेंजेस ज्यादा, स्वेलिंग श्रिंकेज ज्यादा, इसलिए हम क्या, हम कौन सी फाउंडेशन देंगे, कौन सी फुटिंग देंगे, राफ्ट फाउंडेशन हम प्रोवाइड करते हैं ताकि हम डिफरेंशियल सेटलमेंट से बच सकें। तो वही बोल रहा है कि raft foundation are the best type of shallow foundations. Shallow ही तो है, D F by B less than तो वन होगा ना, इसमें एक मैट है वो तो तो to support heavy structure, yes ये बात तो सही है। फिर बोल रहा है कि राफ्ट फाउंडेशन, रीजन पढ़ रहा हूं कि raft foundation has the ability to redistribute load coming on weak pockets. जो वही तो वीक पॉकेट्स होंगे ना जहां पर स्ट्रेस या फिर लोड झेलने की क्षमता उस सॉइल की कम, उसको बोल दिया weak pockets of soil below raft to the adjacent soils where the stresses are less severe for the soil at the place. ऐसा भी तो होगा कहीं पर स्ट्रेसेस ज्यादा, कहीं पर स्ट्रेसेस की सीवियरिटी मतलब घातकता कम, तो क्या होगा सर, वहां पर सेटलमेंट कम होगा, जहां पर ज्यादा तो वहां पर सेटलमेंट ज्यादा होगा, तो डिफरेंशियल सेटलमेंट हो जाएगा। तो this reduces the chances of differential settlement. वाह वाह वाह, डिफरेंशियल सेटलमेंट का तो मतलब यही है ना, सेम सेटलमेंट ना हो, कहीं ज्यादा कहीं कम, तो वही तो डिफरेंशियल सेटलमेंट है, उसको रिड्यूस कर रही है raft foundation and increases the bearing capacity of soil. Yes, इसको बिकॉज करके हमने पढ़ा तो दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली सही हैं और रीजन एक्सप्लेन भी कर रहा है किसको सर, रीजन एक्सप्लेन कर रहा है असर्शन को। So option number A is correct. समझ में आए, आती है बात, तो आगे हम बढ़ रहे हैं। ओके, 374 क्या बोल रहा है assertion, plate load test carried out at the site gives field test data which is useful in evaluation of bearing capacity and settlements. It is normally conducted at the level of proposed foundation. Yes, सही बात है। रीजन पढ़ो क्या बोल रहा है। Plate load test is reliable because it reflects the true behavior of foundation stratum below the proposed level of foundation and extending up to large depth below. चलो पहला स्टेटमेंट तो प्लेट लोड टेस्ट के बारे में दोनों स्टेटमेंट लिखे हैं, ये तो हमें इतनी बात समझ में आती है। प्लेट लोड टेस्ट से मैंने क्या बताया था सर, प्लेट लोड टेस्ट में आप एक प्लेट लोगे जिसकी साइज 300 mm से 350 mm तक वेरी करती है। ये सर्कुलर या स्क्वायर शेप में हो सकती है। हम क्या करते हैं, हम साइज से पांच गुना, साइज से पांच गुना विड्थ का क्या एक डिच डिच एक्सकेवेट करेंगे। कहां पर एक्सकेवेशन वहां तक करेंगे जो फाउंडेशन का लेवल है, जहां पर रियल में फाउंडेशन की हमें स्ट्रेसेस पता करनी है। तो कहां लेवल ऑफ फाउंडेशन पे हमें प्लेट लोड टेस्ट रिजल्ट्स देता है, किसके सेटलमेंट के, विद रिस्पेक्ट टू लोड, जो हम लोड लगा रहे हैं 70 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का हम लोड लगाते हैं इसमें, तो 1.25 सॉरी 70 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का लोड लगाते हैं। तो क्या करेंगे हम सर, इसमें जब हम लोड लगा रहे होते हैं तो किस लेवल पर प्लेट रखोगे, फाउंडेशन के लेवल पर। तो किस लेवल पर आपको स्ट्रेसेस मिलेंगी सर, फाउंडेशन के लेवल पर स्ट्रेसेस मिलेंगी, फाउंडेशन के लेवल पर सेटलमेंट मिलेगा। तो प्लेट लोड टेस्ट से आप क्या क्या निकाल सकते हो, पहला बियरिंग कैपेसिटी ऑफ सॉइल, दूसरा अलाउेबल सेटलमेंट, तीसरा एक चीज मैंने और बताई थी क्या, मॉडुलस ऑफ subgrade reaction rigid pavement में पढ़ते हो आप हाईवे में, ठीक है। मॉडुलस ऑफ सबग्रेड रिएक्शन भी ये निकाल कर दे देता है। तो पहला स्टेटमेंट तो सही, बिल्कुल सही लिखा है। दूसरा पढ़िए, Plate load test is reliable because it reflects the true behavior of foundation stratum below the proposed level of foundation. True behavior of stratum तक तो बात बिल्कुल सही थी, लेकिन क्या below the proposed level of foundation and extending up to the last depth below? नहीं, at the level, क्या at the level of foundation, क्या लिखा होना था sir? At the, at the level of foundation पर प्लेट लोड टेस्ट के रिजल्ट्स मिलते हैं, ना कि उससे नीचे लार्ज डेप्थ पर मिलते हैं। तो ये वर्ड बिल्कुल गलत लिखा हुआ है, तो क्या रीजन गलत हो जाएगा क्या? हाँ सर, रीजन गलत, assertion is correct, so option number, option number C is correct answer. आती है बात समझ? चलिए आगे बढ़ूं, चलिए आगे बढ़िए। तो स्टेटमेंट वाइज जो असर्शन रीजनिंग वाले क्वेश्चंस हैं, इसमें क्या है सर, असर्शन रीजनिंग वाले क्वेश्चंस में इंग्लिश का बहुत खेल है। आपको क्या करना है, मैंने सारे क्वेश्चंस क्लब कर दिए हैं जो जो पूछे गए ईएससी गेट के और टीसीएस के, मैंने सारे क्वेश्चंस ले आया हूँ, रिपीट नहीं किए इसलिए नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम है, मैंने ले, लेके आया हूं। इसको आप दो तीन बार देख लीजिए, 1.5 पर 2 स्पीड पर आप देख लीजिए। जब आप दो तीन बार इसको देख लोगे तो आप क्या हैबिचुअल हो जाओगे। और ऐसा सारे सब्जेक्ट्स का हमने शॉर्ट सीरीज में कर दिया है, तो आप सारे सब्जेक्ट के ये सब देख लीजिए, आपको ज्यादा पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। आपकी एक टेंशन ही खत्म की ये वाला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन तो आप बना ही ले जाओगे। क्यों? हमने एक जगह सब कुछ दे दिया, बार बार कर लोगे तो आप हैबिचुअल हो जाओगे कैसे ये क्वेश्चन करना है। कुछ नहीं है, आपने कॉन्सेप्ट सीख रखा है, अपने आप पर विश्वास रखिए, बस क्या है एप्लीकेशन है, डिफरेंट टाइप की एप्लीकेशन है। समझ में आती है बात? चलिए 375 असर्शन क्या कह रहा है, estimation of settlement of foundations on sandy soils can be done by using SPT values। तो क्या बोलता है कि estimation of settlement of foundations, settlement of foundation on sandy soils can be done by SP, using SPT value. Yes, ये बिल्कुल सही बात है। हम स्टैंडर्ड पेनिट्रेशन टेस्ट मैंने कितना एक्सप्लेन किया और बताया कि S for standard, S for SPT और S for sand, तो ये कोहेजनलेस सॉइल या सैंड के लिए होता है स्टैंडर्ड पेनिट्रेशन टेस्ट, उसमें हम सेटलमेंट वैल्यू निकाल कर देते हैं। तो ये बात तो बिल्कुल सही है, ठीक है। रीजन क्या है, sampling in cohesionless soil without disturbing the structure is difficult. Sampling in cohesionless soil without disturbing the structure is difficult. तो एक बात बताइए कि जो cohesionless soil without disturbing the structure is difficult, yes सही बात है। अगर सॉइल कोहेसिव होती, एक बात सुनिए, अगर सॉइल कोहेसिव होती, आपने sampler, split spoon sampler use करते हैं ना इसमें, हाँ sir split spoon sampler use करते हैं। फिर से सुन लीजिए कैसे, पैंसठ केजी का, पैंसठ केजी का क्या हैमर से आप लोड लगाओगे, हाँ ये पूछा गया है, कितना 75 सेंटीमीटर और हाइट से आप बार बार इसको डायनेमिक लोड गिराओगे, कितना? पैंसठ केजी पचहत्तर सेंटीमीटर। इतनी बार बोल दूंगा आपको कभी नहीं भूलोगे, कभी नहीं भूलोगे, इतने बार मैं आपको रिवाइज करा देता हूं क्लास में ही। तो देखिए, तो ये कोहेसिव सॉइल अगर होती तो आपने स्प्लिट स्पून सैंपलर से एक सॉइल ली, ठीक है, आपने सॉइल ली, आपने जब सॉइल ली तो कोहेजन है ना इस सॉइल के बीच में, अगर कोहेसिव सॉइल होती तो हाँ, तो क्या वो नीचे गिरती क्या, या डिस्ट्रीब्यूट फैल जाती क्या? नहीं फैलती। क्यों? उसमें अपना इंटरनल कोहेजन है, अपने पार्टिकल्स को चिपकाए रखने की क्षमता है, तो इससे सैंपल हमें तो डिस्टर्ब्ड तो मिलता नहीं, अनडिस्टर्ब्ड मिलता। वो बोल रहा है कि sampling in cohesionless soil without disturbing the structure is difficult. आप, हाँ सर ये सही बात है, अगर आप कोहेजनलेस सॉइल की सैंपलिंग करोगे तो उनके बीच में, उनके पार्टिकल्स के बीच में सॉइल के कोहेजन नहीं है, इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन नहीं है। क्या होगा सर, वो बिखर जाएंगे, जैसे ही आपने उसको निकाला तो नीचे गिर जाएंगे। तो आप क्या बोलोगे, हाँ सर सैंपलिंग करना टफ चीज है। तो ये बात भी सही है, दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली सही हैं, लेकिन क्या इसलिए हम ये यूज कर रहे हैं क्या? नहीं, ये दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली सही हैं, लेकिन ये इसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा, तो option number B is correct answer होगा। ठीक है, बात समझ में आई। चलिए ये मैं बता रहा हूं आपको कि ये पीछे दिया हुआ रहता है, पीछे दिया रहता है, ठीक है, इसमें इसमें स्लाइड में थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई है। चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 376 क्या कहता है कि statement one, foundations may not be geometrically categorized as shallow और डीप फाउंडेशन। वाह, मतलब पूरा मतलब रामायण हो गई है। ये कह रहा है कि ज्योमेट्रिकली क्लासिफाई नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते भाई? टर्जागी ने तो यही बोला था ना, डीएफ बाय बी अगर लेस देन वन है तो सॉइल क्या, सॉरी फाउंडेशन शैलो होगी। स्केम्पटन ने क्या बोला था सर, डीएफ बाय बी अगर लेस देन 2.5 है तो शैलो फाउंडेशन होगी, यही तो बोला था। और ये ज्योमेट्रिकल पैरामीटर से ही तो कर रहे हैं ना, ज्योमेट्रिकल ज्योमेट्रिकली ही तो कैटेगराइज कर रहे हैं ना फाउंडेशन को कि वो शैलो है कि डीप है। तो ये तो बात गलत बोल रहा है ना, और जब ये बात पहली ही गलत हो जाती है तो आंसर डी हमारा सही हो जाता है, क्योंकि उसमें लिखा होता है कि statement one is false, statement two is true. बात समझ में आई। अब टू तो हम पढ़ लेते हैं क्या, a foundation is shallow if its depth is equal to or less than df by b is less than equals to one। तो ये b जाएगा ऊपर, ये b जाएगा ऊपर, तो क्या यही बात हो गई क्या? हाँ sir, otherwise it is deep. Okay, इसको हम शैलो बोलेंगे अगर ये होगा, नहीं तो वो डीप हो जाएगी फुटिंग या फाउंडेशन। बात समझ में आती है? हाँ, इसलिए स्टेटमेंट टू करेक्ट, आंसर तो हम पहले दे दिए हैं। चलिए 377 क्या बोल रहा है assertion A, bearing capacity of an under reamed pile is less than that of the straight bored pile of the same diameter. क्या बात कर रहे हो भाई, ये ये लेस होगा क्या, लेस होगा क्या? हम अंडर रीम्ड पाइल इसीलिए यूज कर रहे थे कि सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी बढ़ जाए। क्यों? अंडर रीम्ड पाइल में एक बल्ब रहता है। क्या होता है सर बल्ब? फिर देख लो, फिर से देख लो, डाया जो उस बल्ब का होगा वो डाया शाफ्ट के डाया से, जो आपकी बोर्ड पाइल में जो जा रही है ना उसकी शाफ्ट के डाया से दो से तीन गुना होगा। ठीक है सर, ये बात तो समझ में आती है। कैसी दिखती है सर ये जो पाइल रहती है वो, एक मिनट, एक कैसी तिरछी पाइल बन रही है, एक मिनट, ऐसी रहेगी। ये बल्ब है, ये डाया ऑफ बल्ब हो गया सर, ये डाया ऑफ बल्ब हो गया, ये डाया ऑफ शाफ्ट, ये तो हम पढ़ते हुए आ रहे हैं। हाँ सर, तो ये जो बेस से क्या मिल जाएगा सर, बेस से भी तो अब रेजिस्टेंस मिल जाएगा, इसका डाया बढ़ गया तो बेस से रेजिस्टेंस और सरफेस एरिया भी बढ़ गया तो स्किन फ्रिक्शन भी इंक्रीज, तो बियरिंग कैपेसिटी ज्यादा। तो किसमें बियरिंग कैपेसिटी ज्यादा मिलती है सर? अंडर रिम्ड में, ना कि straight bored. Straight bored pile कैसी होगी सर? स्ट्रेट बोर्ड पाइल ये हो गई लो, इसमें काहे का बेस रेजिस्टेंस इंक्रीज हुआ, ना ही इसमें स्किन फ्रिक्शन रेजिस्टेंस इंक्रीज हुआ, इसलिए अंडर रिम्ड पाइल में मोर रहता है बियरिंग कैपेसिटी, ना कि लेस। तो assertion A is wrong, assertion A is wrong. एक मिनट, एक मिनट, कलर चेंज कर रहा हूं मैं। असर्शन ए इज रॉन्ग, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाता है। जैसे ही ए गलत होता है हम बस पढ़ेंगे रीजन क्या, under reamed piles have enlarged enlarged bulbs. Yes, हमने अभी बता दिया। एक चीज और जान लो, अगर ये दो बल्ब होते, दो बल्ब मतलब एक बल्ब यहाँ कहीं और होता, ऐसे देख लेना, ये मान लेना ये दो बल्ब होते, तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना होता सर? इन दोनों के बीच का distance 1.5 of dia of bulb, dia of bulb के बराबर होता। याद रखना डाया ऑफ शाफ्ट दे, दे देगा, डाया ऑफ बल्ब के बराबर होगा, ठीक है। इन दोनों बीच का डिस्टेंस मतलब बोलता है कितने दूर पे आप दो बल्ब लगाओगे अंडर रिम्ड पाइल्स में, ठीक है। एक्सपेंसिव सॉइल में हम इसे यूज करते हैं, ब्लैक कॉटन सॉइल जिसमें मॉन्टमोरिलोनाइट की मात्रा ज्यादा एक्सपेंसिव हो गई, वॉल्यूम चेंजेस सॉइल में ज्यादा, तो हम इस इस पाइल को, अंडर रिम्ड पाइल्स को यूज करेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 378 कह रहा है assertion Franki pile has an enlarged base of mushroom shape. वाह वाह, कईयों को ये सब्जी पसंद रहती है, मशरूम की पसंद है ना, mushroom shape which gives the effects of spread footing. कई इसको और बोलते हैं, एक मतलब देशी नाम है इसका, आप देखना सुनना सुना होगा, खैर उनको कईयों को पसंद रहती है इसकी सब्जी। तो फ्रैंकी पाइल मशरूम देखिए ना आपको कैसी होती है, ऐसे ही तो होता है ना मशरूम। हाँ सर ठीक है। तो Franki piles has an enlarged base of mushroom shape which gives the effect of spread footing. जो किसका इफेक्ट देता है? स्प्रेड फुटिंग का। देखो फ्रैंकी पाइल क्या होती है, ये तो मैंने मशरूम बना दिया, आप फ्रैंकी पाइल देख लो जिसके बारे में पढ़ रहे हैं। मुंह में तो पानी आ ही रहा है कईयों के। देखो ये है एक पाइल, ये ऐसे ऐसे एक पाइल रहती है। इसमें आपने क्या किया, इसमें आपने क्या किया, कॉन्क्रीटिंग कर दी, कंक्रीट भर दिया। ओके सर, कंक्रीट भर दिया। फिर ऊपर से क्या करोगे आप, इसको लोडिंग कर लगाओगे, लोड, इसको ऐसे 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 लोड किया। जब आपने इसको लोड किया तो क्या हुआ, क्या हुआ देखिए अच्छे से क्या हुआ, इसका जो बेस था ऐसे बढ़ जाएगा। हाँ सर, ये स्प्रेड हो गया बेस, ये कंक्रीट भी यहां पर बन गया, तो ये एक एनलार्ज बेस मिल गया क्या? हाँ एनलार्ज बेस मिल गया। अब क्या होगा सर, जब ये एनलार्ज बेस मिल गया तो ये अब इसको सेटल होने की, जो सेटल होने की इसकी क्षमता, सेटल होने की जो पॉसिबिलिटी है कम हो जाएगी। तो आपने देखा होगा कि कौन सा जानवर रेगिस्तान में ज्यादा सक्सेसफुल है, ऊंट। क्यों? उसके जो पैर रहते हैं वो ऐसे ही तो रहते हैं सर, ऐसे, तो वो धसता नहीं है जल्दी और दौड़े भी लगा लेता है कि इसमें डेजर्ट्स में। इसलिए हम कौन सा जानवर वहां ज्यादा पाया जाता है सर, ऊंट पाया जाता है। तो ये पाइल आप, आप बताइए, आप खुद बताइए, फ्रैंकी पाइल किस जगह यूज होगी सर? जहां कोहेजन लेस सॉइल होगी वहां पर फ्रैंकी पाइल यूज होगी। ठीक है, ये बात भी समझ में आती। और, और इसकी आकृति, उसका शेप किससे रिजेंबल कर रहा है, किससे मिलता जुलता है सर? मशरूम से मिलता जुलता है, जो क्या फेवरेट सब्जी है कई लोगों की। हाँ सर, इसका एक बहुत गंदा सा भी नाम है, ले नहीं रहा हूं, आप समझ गए होंगे। तो ये हो गया, मशरूम से रिजेंबल कर रहा है। हाँ, तो उसने बोल दिया कि Franki pile has an enlarged base of mushroom shape which gives the effect of spread footing. Okay, is correct answer, सही बात है। रीजन पढ़ो, रीजन क्या बोल रहा है? The Franki pile is best suited for granular base. Yes, सही बात है, it is best suited for granular base. अब आप एक बात बताइए, अगर रीजन असर्शन की जगह लिखा होता तो ये रीजन सही होता क्या? हाँ होता। मैं रीजन को असर्शन की जगह रख के पहले पढ़ रहा हूं। कैसे? The Franki pile is best suited for granular soil. Franki pile granular soil में ज्यादा सूटेड है क्योंकि, क्योंकि Franki pile has an enlarged base of mushroom shape which gives the which gives the effect of spread footing, जो इफेक्ट ऑफ स्प्रेड फुटिंग देगा। सही बात है, ये दोनों इंडिविजुअली तो करेक्ट हैं, लेकिन असर्शन रीजनिंग की पोजीशनिंग उल्टी कर दी उसने। अगर ये ऊपर लिखा होता तो ऑप्शन नंबर ए हम टिक लगाते और हमारा आंसर बन जाता, लेकिन इधर क्या हो जाएगा, अब रीजन तो एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, इसलिए option number B is correct. Okay, आगे बढ़ूं, आगे बढ़ूं, ठीक है। चलिए देखो, नेगेटिव स्किन फ्रिक्शन असर्शन बोल रहा है नेगेटिव स्किन फ्रिक्शन। ये देखो, ये फिर से टर्म आया, कितना मैंने आपको एक्सप्लेन किया, फिर से सुन लो, मैं ऐसे आगे नहीं बढ़ता हूं, फिर से सुन लो क्या हुआ, क्या होता है ये। देखिए, आप एक पाइल को क्या कर रहे हैं, एम्बेड कर रहे हो किसी भी ग्राउंड लेवल में, तो क्या हुआ, अगर पाइल के ऊपर वाले दो ले, अगर मान के चलिए कि दो लेयर में पाइल जा रही है, या फिर ऐसे समझिए कि आपने पाइल में ऊपर से फिलिंग करी है, जो मटेरियल आपने फिल अप कर दिया है लूजली फिल्ड है, लूजली आपने फिल्ड, उसको कॉम्पैक्ट तो किया नहीं, तो मटेरियल जो ऊपर लूज सैंड है, लूज सॉइल है, उसकी टेंडेंसी क्या होगी सर, उसकी टेंडेंसी होगी सेटल करे, कंसोलिडेट करे, तो नीचे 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 वो कंसोलिडेट होना चाहेगी क्या? हाँ सर होना चाहेगी। कैसे देखिए, ये रुको मैं दो लेयर बना रहा हूं, इधर सॉइल है, इधर भी सॉइल है, टू टाइप की। इधर क्या है, लूज सॉइल है, कैसी लूज सॉइल है और लूजली फिल्ड है, ठीक है, ओके, ठीक है, समझ में आती है बात। अब देखो क्या होगा कि ये जो सॉइल अगर ये अपने आप क्या करना चाहेगी, कंसोलिडेट होगी, क्योंकि इस पर कोई भी मूवमेंट हुआ, व्हीकुलर मूवमेंट, कोई भी लोड लगा, या फिर इसका ग्रेन अपने आप अपने आप नीचे आना चाहेंगे, तो पानी क्या होगा, एक्सपेल आउट होगा। तो ये सॉइल जब नीचे की तरफ सेटल करेगी तो ये पाइल पर पाइल पर ऐसे डाउनवर्ड ड्रैग लगाएगी क्या, ये डाउनवर्ड ड्रैग लगाएगी क्या? हाँ सर, डाउनवर्ड ड्रैग लगाएगी। एक बात बताइए, ये तो आपको अगर एंड बियरिंग पाइल थी तो नीचे से रिएक्शन मिल रही थी, और अगर आपकी स्किन फ्रिक्शन पाइल थी तो ये ऐसे फ्रिक्शन पाइल में स्किन फ्रिक्शन रेजिस्टेंस मिल रहा था। तो ये दोनों का डायरेक्शन तो अपोजिट है इस ड्रैग से, और लोड भी आपका इसी डायरेक्शन में लग रहा है, तो लोड इस पाइल को नीचे सेटल कराना चाहता है, लेकिन रेजिस्टेंस, एंड बियरिंग रेजिस्टेंस और स्किन फ्रिक्शन रेजिस्टेंस इसको अपोज कर रहा है। लेकिन ये ड्रैग भी तो लोड की सहायता करने लगा, ये ड्रैग भी तो इस लोड की सहायता करने लगा, तो ये वाला जो फ्रिक्शन है, ड्रैग एक प्रकार का फ्रिक्शन तो दे रहा है, ये वाला फ्रिक्शन हमारे लिए क्या है, हानिकारक है, इसलिए इसको क्या बोला, नेगेटिव स्किन फ्रिक्शन। क्या बोला, नेगेटिव स्किन फ्रिक्शन। इसको क्या बोल दिया, क्यूएनएफ। और ये क्या था, क्यूएसएफ, स्किन फ्रिक्शन रेजिस्टेंस, और ये क्या है, क्यूईबी। तो हम ऐसे ही तो लिखते हैं QUP is equals to QEB plus QSF। लेकिन लेकिन क्या इस रेजिस्टेंस को और इस क्यूएस अपने स्किन फ्रिक्शन रेजिस्टेंस को ऊपर वाली सॉइल तो नीचे धकेल रही है, तो ये क्यूएनएफ माइनस होगा, और जब ये इस तरफ आएगा तो QUP plus Q E QNF बराबर हो जाएगा QEB plus QSF के। तो जब हम डिजाइन करते हैं इसके ऐसे लूजली फिल्ड सॉइल के केस में, या फिर या फिर क्या होता, दूसरा केस क्या बन जाता, ग्राउंड वाटर टेबल अगर ग्राउंड पर प्रेजेंट थी, ग्राउंड वाटर टेबल अगर इधर प्रेजेंट थी और सडनली डाउन हो गई, सडनली डाउन हो जाएगी, तो अभी जब ग्राउंड पर प्रेजेंट है तो ये गामा क्या है, सबमर्ज, ओके। जब ये सडनली डाउन हो गई तो ये गामा कैपिलरी एक्शन से क्या हो जाएगा, इस सॉइल का गामा सैचुरेटेड, और सैचुरेटेड गामा हमेशा ज्यादा होता है किससे, गामा सबमर्ज से, तो ये भी तो सॉइल पर ज्यादा वेट लगाएगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में, हाँ लगाएगा, उस केस में भी तो नेगेटिव स्किन फ्रिक्शन आएगा। तो दो केसेस मैंने आपको बता दिए, क्या, लूजली फिल्ड सॉइल और लोअरिंग ऑफ सडन ड्रॉडाउन या फिर lowering of ground water table increases the effective stress which causes the negative skin friction. ये दोनों स्टेटमेंट हल्की बात नहीं है, ये दोनों स्टेटमेंट ईएससी में कई बार पूछे गए हैं और स्टेट सर्विसेज में तो डायरेक्ट स्टेटमेंट लिख के दे देता है कि नेगेटिव स्किन फ्रिक्शन का कारण क्या ग्राउंड वाटर टेबल का लोअरिंग है, हाँ सर है। तो बात समझ में आती है क्या? क्वेश्चन पढ़िए, negative skin friction will act on the piles in filled up soil, यही loosely filled soil, yes, which should be considered in design of pile। हाँ सर, डिजाइन में तो हम लोड के साथ कंसीडर करके ही डिजाइन निकालते हैं, तो स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है, स्टेटमेंट ये सही हो गया। अब बोल रहा है reason, the filled up soil start consolidating and developed a drag force on the pile। यही तो कहानी रामायण मैंने बताई। तो ओके, दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली करेक्ट, और इसको जब बिकॉज लगा के पढ़ोगे तो आपको ये रीजन भी समझ में आएगा कैसे। फिर से मैं पढ़ देता हूं, Negative skin friction will act on the piles in filled up soil because should sorry <laughs> filled up soils which should be considered in a design of the pile, yes, because the filled up soils start consolidating and develop a drag force on the pile। हाँ, क्योंकि जो कंसोलिडेट जो फिल्ड अप सॉइल है वो कंसोलिडेटिंग चालू हो जाएगा, कंसोलिडेशन उसमें चालू हो जाएगा और ड्रैग फोर्स एग्जर्ट करेगा। तो ए और सॉरी रीजन और असर्शन दोनों सही हैं और रीजन सही एक्सप्लेन भी कर रहा है असर्शन को, so option number A is correct. ठीक है, चलिए आगे बढ़ता हूं। असर्शन क्या बोल रहा है? A pile driving formula, next question 380 है, a pile driving formula have very limited use in the case of cohesive soil. हाँ भाई, ये सही बात है। क्यों? मैंने बताया था आपको कि अर्थक्वेक आए या फिर डायनेमिकली किसी भी कोहेसिव सॉइल में आप पाइल ड्राइव करोगे, एम्बेड करोगे तो क्या होगा, लिक्विफेक्शन होने लगेगा। क्या? हाँ होने लगेगा। क्यों? क्योंकि sir pore water pressure generate होगा। क्यों? जो पोर वाटर है, नीचे जो सॉइल के पानी भरा है, स्ट्रेटा के मूव करने से बाहर आना चाहेगा, एक्सपेल आउट होना चाहेगा। तो पोर वाटर जब एक्सपेल आउट नहीं हो पाएगा तो क्या करेगा sir, pore water pressure generate करेगा, और ये pore water pressure effective stress को रिड्यूस करके एक क्या करेगा, शियर स्ट्रेंथ को जीरो कर देगा, और शियर स्ट्रेंथ जब जीरो हो जाएगी तो पानी मूव करने लगेगा with with what, sorry with soil के ग्रेन पानी के साथ मूव करने लगेंगे। इस प्रोसेस को हम लिक्विफैक्शन बोलते हैं। इसलिए पाइल ड्राइविंग फॉर्मूला हम कोहेसिव सॉइल में यूज नहीं करते या बचते हैं, इसलिए बोल रहा है pile driving formula have very limited use in the case of cohesive soil. Yes, बिल्कुल सही। रीजन क्या है? बिकॉज, कैसे पढ़ेंगे हम, बिकॉज पढ़िए, पढ़ो पढ़ो पढ़ो, बोलना है, बोलते चलिएगा तभी समझ में आएगा। आप वहां बैठकर बोलिए, मुझे बस सुनिए मत, मेहनत करिए। Because pile driving in cohesive soils results in liquefaction of clays. अभी मैंने यही बात तो बताई, क्योंकि अब जब पाइल ड्राइव कैसे करोगे सर, सडन लोड लगा के करोगे तो ऐसे फील हो रहा है ना, जब किसी भी चीज पे सडन लोड लगाओगे, नीचे अगर पानी तो पुचक से बाहर आना चाहेगा, वो क्या लगाएगा सर, प्रेशर लगाएगा, पोर वाटर प्रेशर कहलाता है, जो इफेक्टिव स्ट्रेस को रिड्यूस करके क्या लिक्विफैक्शन करा देगा। तो ये हो गया रीजन करेक्ट, और रीजन क्या है, सही एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है, इसलिए A is correct answer. Okay, चलिए 381 क्या बोल रहा है असर्शन। 381 का असर्शन है कि generally driven piles are adopted in granular soils and not in clay. सही बात है, अभी यही बात बोली ना मैंने, ड्रिवन पाइल जनरली हम क्लेज में यूज नहीं करते, किस में यूज करते हैं, कोहेजनलेस या ग्रेनुलर या सैंड में यूज करते हैं। सही बात है। Vibratory loading helps in densification of sands but it has adverse effect in clays. बिल्कुल सही बात। क्यों? जब आपने इसको ड्राइव किया पाइल को सॉइल के अंदर जब ड्राइव किया तो सैंड के वॉइड्स की साइज क्या होती सर, ज्यादा, और जैसे ही आप पाइल को ड्राइव करोगे तो पाइल की चारों तरफ की जो क्या रहेगी, पाइल के चारों तरफ की जो सॉइल रहेगी, अगर सैंड है तो उसके वॉइड्स कम होने लगेंगे, हाँ, और वो क्या पास पास आने लगेंगे सॉइल के ग्रेन, क्योंकि उसमें जगह है ना पास आने की, हाँ है, तो क्या डेंसिफाई होने लगते हैं सॉइल के ग्रेन जब किसी कोई भी पाइल उसमें एम्बेड होगी सॉइल में, किसमें, सैंड में, तो डेंसिफिकेशन हुआ किसका, सैंड का। लेकिन लेकिन ड्राइव किया आपने किसी भी पाइल को क्ले में तो क्या है, एडवर्स इफेक्ट, मतलब क्या, लिक्विफैक्शन होने लगा। लिक्विफैक्शन कैसे, क्योंकि पोर वाटर जनरेट होने लगा, वहां तो मूव करने की तो जगह ही नहीं है, size of void in clay very less, तो इसलिए क्या साइज बोल रहा हूं, वॉल्यूम नहीं, साइज ऑफ वॉइड बहुत कम, तो जब मूव नहीं करेगा तो डेंसिफिकेशन तो होने की बात अलग, जो पानी है वो बाहर निकलने की कोशिश करेगा जो कि नहीं निकल पाएगा, तो पोर वाटर क्या हो जाएगा, pore water pressure increase, effective stress decrease, तो shear strength zero, liquefied हो जाएगी सॉइल, मतलब पानी के साथ सॉइल निकल जाएगी। तो ये दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली सही हैं, और जब आपने बिकॉज करके इसको पढ़ा तो ये एक्सप्लेन भी कर रहा है असर्शन को, so option number A is correct. ठीक है, क्लियर बात, क्लियर है बात, ठीक है। एक मिनट में पानी पी लेता हूं। चलिए क्वेश्चन नंबर 382 क्या assertion, underreamed piles are suitable for loose filled up sites and back black cotton soil. अभी एक्सप्लेन किया ना मैंने ये, हाँ क्या कि लूज फिल्ड अप सॉइल है या ब्लैक कॉटन सॉइल, इनकी टेंडेंसी क्या है सर? इनकी टेंडेंसी है वॉल्यूम चेंज की या एक्सपांड होने की। तो क्या करोगे आप, अंडर रीम्ड पाइल लगा दी, तो क्या किया इसने, अंडर रीम्ड पाइल का जो बल्ब रहता है वो बेस रेजिस्टेंस भी दिया और उसने सरफेस एरिया भी बढ़ा लिया, तो क्या इसके फ्रिक्शन रेजिस्टेंस भी मिल गया, जिससे क्या हुआ सर, इसकी बियरिंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी ऐसी सॉइल की। तो हाँ, हम अंडर रीम्ड पाइल्स यूज करते हैं कहां पर, loose filled up sites and black cotton soil में। ओके, बोल रहा है कि black cotton soils have, reason पढ़ रहा हूं कि black cotton soils have expensive montmorillonite clay mineral because, because लगा के पढ़ दो पूरा काम बन जाएगा। बिकॉज ब्लैक कॉटन सॉइल में एक्सपेंसिव क्ले मिनरल होता है, इसलिए हम अंडर रीम्ड पाइल हम यूज करेंगे ऐसी सॉइल में। तो दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली सही भी हैं और रीजन एक्सप्लेन भी कर रहा है असर्शन के लिए। So option number A is correct. Okay ठीक है, चलिए आगे बढ़ो। क्वेश्चन नंबर 383 क्या असर्शन बोल रहा है कि बेटर पाइल्स, देखो नया टर्म आ गया बेटर पाइल्स। हमने सबसे पहला पढ़ा था एंकर्ड पाइल, फिर पढ़ा फ्रैंकी पाइल, एक पढ़ते हैं हम शीट पाइल, यहां आ गया बेटर पाइल। तो कैसे कैसे यूज कर रहे हो पाइल को, उसके अकॉर्डिंग पाइल का क्लासिफिकेशन है। हाँ है। किस मटेरियल से आप पाइल को बना रहे हो उस हिसाब से भी तो पाइल का क्लासिफिकेशन है। हाँ सर, जैसे concrete pile, concrete pile material concrete use हुआ, स्टील पाइल, वुडन पाइल, ऐसे ऐसे तो पाइल का क्लासिफाई आप कर सकते हो। हाँ कर सकते हैं। इधर बात आती है बेटर पाइल की, तो मैं पहले बेटर पाइल होता क्या ये समझ लो। अभी तक हम पाइल इंसर्ट कर रहे थे सर वर्टिकली, इंसर्ट कर रहे थे वर्टिकली, ओके ओके। अब हमने क्या किया, पाइल को इंक्लाइंड किसी एक एंगल पर, किससे, ग्राउंड लेवल के से एक एंगल बनाकर किसी एक एंगल पर हमने पाइल को इंक्लाइंड क्या किया, एम्बेड किया। इससे क्या हुआ सर, इससे एरिया, सरफेस एरिया ज्यादा हो गया क्या? हाँ ज्यादा हो गया। तो इसका लेटरल फोर्स को रजिस्ट करने की कैपेसिटी बढ़ गई क्या? हाँ सर बढ़ गई। एग्जाम्पल कैसे, आप किसी भी बोरे को या बोरी को लो, आपने ऐसे को जिसमें अनाज की बोरी अगर आपने ऐसे उठाई तो आप ज्यादा देर तक उठा पाओगे क्या? नहीं। आप क्या करोगे, आप टिल्ट करते हो अपनी बैक को, आपने बैक को टिल्ट किया तो आपने ज्यादा सरफेस दे दिया उसके लिए, किसको, बोरी को अपनी बैक पर रखने के लिए। जब ज्यादा सरफेस दे दिया तो आप ज्यादा लेटरली स्टेबल हो गए ना, हाँ हो गए। इसलिए हम क्या करते हैं सर, इस पाइल को जो इंक्लाइंड है इसको बोलते हैं हम बेटर पाइल। क्या? बेटर पाइल। समझ में आई बात? ठीक है, ठीक है। तो batter piles are provided to resist lateral loads coming on to structure. हाँ यही तो आपने बताया अभी सर, तो ठीक है, तो ये बात तो सही है, ओके सही है। फिर क्या बोल रहा है reason, the batter of batter pile, जो ये बैटर इस इसको क्या बोलते हैं, बैटर, बैटर पाइल का जो बैटर है is helpful in converting a part of applied lateral load into axial compressive load. ये इसका कैसा एक्सियल कंप्रेसिव लोड में कन्वर्ट कर देता है on the batter piles. Yes बिल्कुल ये सही बात है। तो दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली सही हैं। क्यों? क्योंकि ये helpful in converting the part of applied जो लेटरल लोड है उसको axial compressive load, axial compressive load में ही तो ये कन्वर्ट कर दे रहा है ये, इसलिए दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअल सही भी हैं। और बिकॉज लगा के सर हमने पढ़ा तो ये स्टेटमेंट, स्टेटमेंट इसको एक्सप्लेन भी कर रहा है। So option number A is correct. ठीक है, चलिए ये देखिए, ये है बैटर, ये पूरा क्या है बैटर पाइल, और ये क्या है बैटर इसका लगा हुआ है बैटर पाइल। ठीक है, in case of large lateral loads piles are driven at an angle and hence termed as batter pile. They resist the horizontal load by converting a part of into axial compressive load. ये हॉरिजॉन्टल लोड को रजिस्ट करते हैं by converting it into axial compressive load. ये सोल है बैटर पाइल की, याद रखना। बैटर पाइल फिर से सुनिए, बैटर पाइल हॉरिजॉन्टल या फिर लेटरल लोड के पार्ट को एक्सियल कंप्रेसिव लोड में कन्वर्ट कर देती है, इसलिए लेटरल लोड्स को अच्छे से रजिस्ट हम कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 384 क्या बोल रहा है? क्वेश्चन नंबर 384 बोल रहा है statement 1, different types of piles are used in construction work depending on the type of load to be carried, the subsoil conditions and ground water table. Yes, different types of piles are used in construction. Yes, construction work depending किस पर डिपेंड करेंगी? पाइल का जो क्लासिफिकेशन किस पर डिपेंड करता है, कौन सा लोड कैरी करना है, यस, सब सॉइल कंडीशन कैसी है, यस, और ग्राउंड वाटर टेबल कहां पर है, यस, इस पर डिपेंड करेगा। हाँ सर करेगा, हमने अभी बताया मटेरियल के बेसिस पे क्लासिफाई कर लो, लोड के बेसिस पे कैसे आप लोड को कैरी कर रही है, स्किन फ्रिक्शन से कैरी कर रहा है या फिर एंड बियरिंग से कैरी कर रहा है, वैसे कर लीजिए, तो इस पर डिपेंड करेगा। हाँ, the load transfer mechanism from a pile to the soil is the same in all cases. ये बात बिल्कुल गलत है। आप एक बात बताइए, Load transfer mechanism pile से सॉइल सेम है क्या? नहीं। कहीं कहीं load by skin friction transfer हो रहा है, कहीं कहीं load by end bearing transfer हो रहा है, कहीं कहीं हमने बल्ब की साइज बढ़ा दी थी तो उसे अंडर रिम्ड नाम ले दिया। क्या सेम था क्या मैकेनिज्म? नहीं। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया सर? गलत हो गया। स्टेटमेंट वन इज करेक्ट। जब वन सिर्फ करेक्ट होता है तो option number C is correct. आती है बात समझ? चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 385 क्या बोल रहा है? Statement one, negative skin friction will act on the piles of a group in filled up reclaimed soils और पीट सॉइल। पीट क्या है सर? पीट एक ऑर्गेनिक सॉइल है। कैसी? ऑर्गेनिक है, फुली ऑर्गेनिक है ये पीट, ठीक है, ऑर्गेनिक सॉइल है। तो negative skin friction will act on the piles of a group in filled up reclaimed. Yes, अभी बताया था जो फिल्ड अप सॉइल क्या करेगी? कंसोलिडेट होने की कोशिश करेगी। पीट सॉइल क्या है? ये कंप्रेसिबल नेचर की, ये अपने आप में कंप्रेस होना चाहेगी और जब ये कंप्रेस होगी तो पाइल पर एक डाउनवर्ड ड्रैग लगाती है, उसको क्या बोलते हैं sir? Negative skin friction. So statement one is correct. Okay, Statement two, the filled up or peat soils are not fully consolidated but start consolidating under their own overburden pressure, developing a drag on the surface of the piles. बिल्कुल सही बात है, इसको तो मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया। तो दोनों स्टेटमेंट क्या हैं? इंडिविजुअली सही हैं और सेकंड स्टेटमेंट रीजन भी है स्टेटमेंट ए का। कैसे? जब आप बिकॉज करके पढ़ोगे तो आपको समझ आ जाएगा। वैसे तो अभी खेल रहे होगे इस क्वेश्चन से क्योंकि मैंने एक्सप्लेन कर दिया है कई बार। चलिए, तो A is correct answer. Okay, आगे बढ़िए। 386 क्या बोल रहा है कि in the case of sand deposit, assertion पढ़ रहा हूं, in the case of sand deposits with uniform density n values are found to increase with depth. बहुत बढ़िया। सैंड डिपॉजिट में कौन सा टेस्ट करना है सेटलमेंट निकालने के लिए या फिर स्ट्रेसेस बियरिंग कैपेसिटी निकालने के लिए? स्टैंडर्ड पेनिट्रेशन टेस्ट करते हैं हम, ठीक है, बताया है मैंने। स्टैंडर्ड पेनिट्रेशन टेस्ट में मैंने बताया था कि जब स्प्लिट स्पून सैंपलर को कैसे पैंसठ केजी स्प्लिट स्पून सैंपलर को पैंसठ केजी के वेट से 75 सेंटीमीटर की हाइट से फिर बोल दिया, फिर एक क्वेश्चन लेके चले जाओ आप, पैंसठ केजी के वेट से 75 सेंटीमीटर की हाइट से इंसर्ट करोगे तो एक रेजिस्टेंस मिलेगा ना सॉइल से। हाँ, शैलो डेप्थ पर माना कि सॉइल क्या है सर, सॉइल लूज है तो रेजिस्टेंस कम मिलेगा। जब डीप डेप्थ पर, ज्यादा डेप्थ पर जाओगे तो रेजिस्टेंस ज्यादा, क्योंकि डेंसिफाई रहती है सॉइल। हाँ, जब रेजिस्टेंस वहां पर ज्यादा मिलेगा तो क्या होगा, रेजिस्टेंस जब ज्यादा मिलेगा तो आप एक बात बताइए, दो प्रकार के रेजिस्टेंस मिले तो डिफरेंट डिफरेंट एन वैल्यू मिलेगी क्या? हाँ, तो इस एन वैल्यू को क्या करेंगे सर, हम करेक्ट करते हैं। हाँ करते हैं। किसके लिए करेक्ट करते हैं? ओवरबर्डन प्रेशर के लिए करेक्ट करते हैं। तो क्या correction for, correction for करेक्शन फॉर, फिर से ले लो, फिर से देखो, ओवरबर्डन प्रेशर, ये तो मैंने आपको बताया था, फिर से बता रहा हूं क्या करेक्शन फॉर ओवरबर्डन प्रेशर कैसे ये होता है sir, N one N one is equal to N naught, N naught जो इनिशियल आपके पास एन वैल्यू है into 350 upon sigma bar plus three seven, sorry plus seventy, sigma bar plus seventy, okay. और सिग्मा बार की value can not be greater than 280 kilo newton per metre square. Clear है बात, क्लियर है, ये तो मैंने आपको बता के रखी है बात, ठीक है। देखिए तो in the case of standard deposits with uniform density N values are found to increase with depth. Yes sir, overburden pressure correction लगाना पड़ता है, तो A is correct. Clear, okay. Reason क्या बोल रहा है, overburden pressure increases with depth below ground level. यही तो मैं चिल्ला रहा हूं कि ओवरबर्डन प्रेशर इंक्रीज होता है ग्राउंड लेवल पर विथ डेप्थ। ओके, तो मैंने ये भी आपको बता दिया, तो ये रीजन बिकॉज लगा के हमने पढ़ा, तो ये रीजन एक्सप्लेन कर रहा है, so A is correct answer. Clear है बात, क्लियर है। चलिए आगे बढ़िए। असर्शन क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर 387 का, wash boring is recommended to obtain undisturbed soil sample above ground water table. एक टाइप की बोरिंग आई वॉश बोरिंग। एक बात सुनिए, ये आ गया सॉइल एक्सप्लोरेशन का चैप्टर। देखिए सॉइल एक्सप्लोरेशन क्या है कि लास्ट में आता है, लास्ट में पोर्शन आता है, तो कई टीचर क्या करते हैं जल्दी जल्दी पढ़ा के उड़ा देते हैं। तो मैंने जहां तक मैंने एनालाइज किया है कि ये पोर्शन बच्चों का बहुत ही मतलब है छोटा सा पोर्शन, लेकिन बहुत वो टफ मानते हैं। क्यों टफ? कुछ नहीं होता, हमने कम बार पढ़ा होता है इसके लिए, इसलिए ये क्या हमें टफ लगता है, इसकी टर्मिनोलॉजीज हमें टफ लगती हैं। तो देखिए आप जब पहले ए बी सी डी या टेबल से याद करते हो तो वो पहली बार जब आपने बचपन में पढ़ा होगा तो वो टफ लगा होगा कि नहीं लगा होगा? हाँ। आपने जब बार बार पढ़ ली तो आप क्या करते हो, सर अब तो हम खेलेंगे इन सब चीजों से। ऐसे ही आपने जब पहला यूनिट जो सॉइल का रहता आप जब रिवाइज करने बैठते हो तो पहले ही आप पहले रिवाइज करते हो, बार बार आपने रिवाइज कर लिया तो प्रॉपर्टीज ऑफ सॉइल खेल बन गई है। लेकिन यहां तक पहुंचते पहुंचते रिवीजन की एफिशिएंसी कम, तो ये रिवाइज ज्यादा नहीं हो पाता ये चैप्टर। तो आपको क्या करना है, ये टफ नहीं है, तो इसका इस जो ये आपकी कमजोरी हो गई अब, हाँ हो गई, तो इसका फायदा अब टीसीएस उठाने लगी है। कैसे? टीसीएस ने क्या किया है कि इन इस पोर्शन को सॉइल स्टेबलाइजेशन और सॉइल एक्सप्लोरेशन को, इस पोर्शन को उठा लिया है, पकड़ लिया है, इससे सवाल देता ही देता है, इसकी टर्मिनोलॉजी से खेलता है, इसमें इंग्लिश डाल डाल के खेलने लगता है। तो क्या होगा, आपका पेपर आपको लगता है कि टफ आ रहा है, नहीं, आपके सिलेबस से ही है, बस उस पोर्शन से पूछे जाने लगा है जो आपने कम पढ़ा है। तो आपको क्या करना है, बस चार पांच पेज का इसके शॉर्ट नोट्स होंगे, आपने देखो मैंने बताया आपको, शॉर्ट नोट्स रखिए या कोई भी बूस्टर है हैंडबुक उठा लीजिए, चार पांच पेज के हैं, आप बस उसको उठा के एक बार थॉरली पढ़ दीजिए। दो तीन बार जब इसको बार बार पढ़ लोगे तो आप फेमिलियर हो जाओगे, तो ये पोर्शन आपका पक्का हो जाएगा। फिर देखना आप खेलोगे इस पोर्शन से, टफ नहीं लगेगा आपको ये। तो देखो ऐसे वॉश बोरिंग लिखा है, ऐसे मैंने एक सवाल आपको कराया था जब मैंने पूरे क्वेश्चंस कराए थे कब, तो उसमें लास्ट में मैंने कराया था आपको ऑगर बोरिंग। कौन सा आपने स्पेसिमेन यूज किया था सर? उसमें हमने स्पेसिमेन यूज किया था सॉइल ऑगर। ऐसे ही एक बोरिंग होती है परक्यूशन बोरिंग या और उसको रिमोल्डेड बोरिंग भी बोलते हैं, तो ऐसे सॉरी रोटरी बोरिंग बोलते हैं। तो ऐसी टाइप्स ऑफ बोरिंग है, आपको क्या करना है, पढ़ लेना है टाइप्स ऑफ बोरिंग, क्वेश्चन आता है इससे, ठीक है। तो मैंने वॉश बोरिंग के बारे में जानिए, वॉश बोरिंग किस सैंपल को निकालने के लिए यूज होता है सर? ये पहले सैंपल जान लो, दो प्रकार के सैंपल होते हैं, कैसे? Undisturbed sample, undisturbed sample, yes, और एक होता है सर डिस्टर्ब्ड सैंपल। अनडिस्टर्ब्ड और डिस्टर्ब तो मैंने आपको बता दिया क्या होता है, बताया ना मैंने अनडिस्टर्ब्ड और डिस्टर्ब्ड आपको कैसे अभी बताया था कि आपने जो सैंपल डाला, आपने सैंपलर डाला, उससे जो सैंपल कलेक्ट किया उसकी प्रॉपर्टीज अगर चेंज हो गई, उसका स्ट्रक्चर, वाटर कंटेंट चेंज हो गया, उसका अगर चेंज हो गया तो वो अनडिस्टर्ब्ड नहीं रहा ना, डिस्टर्ब हो गया। तो अनडिस्टर्ब्ड सैंपल के लिए आपको क्या सैंपलर, जो थिन वॉल सैंपलर्स की यूज करना पड़ेगा। थिन वॉल क्यों? क्योंकि पतली जितनी वॉल रहेंगी, एरिया रेशियो जितना कम, initial clear sorry internal clearance या आउट आउटर क्लियरेंस जिसका कम रहेगा, ऐसा सैंपलर आप यूज करो, उससे क्या मिलेगा सर आपको अनडिस्टर्ब्ड सैंपल मिलेगा। ओके, अब आपको डिस्टर्ब्ड सैंपल चाहिए तो डिस्टर्ब्ड सैंपल में दो प्रकार के सैंपल आते हैं, एक आता है रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिव सैंपल, ओके, और एक होता है आपका non representative sample, non non representative sample होता है, ठीक है। ये क्या बला है सर? सर रिप्रेजेंटेटिव सैंपल मतलब जिसमें उसका जो सॉइल का जो स्ट्रक्चर है वो चेंज वो चेंज हो गया है, लेकिन सॉरी वो चेंज नहीं हुआ, लेकिन वाटर कंटेंट जो है, वाटर कंटेंट उसकी जो प्रॉपर्टी है, अटरबर्ग लिमिट्स, ये सब चेंज हो गए, तो क्या हो गया आपका, ये रिप्रेजेंटेटिव सैंपल हो गया। इसके सॉइल स्ट्रक्चर चेंज नहीं हुआ, लेकिन जो वाटर कंटेंट वगैरह ये चेंज हो गए हैं, तो ये रिप्रेजेंटेटिव। लेकिन नॉन रिप्रेजेंटेटिव मतलब उसका सॉइल स्ट्रक्चर भी चेंज, वाटर कंटेंट उसकी प्रॉपर्टीज भी चेंज हो गई, अटरबर्ग लिमिट्स भी चेंज हो गए, तो उसको बोल दिया नॉन रिप्रेजेंटेटिव सैंपल। अब जो वॉश बोरिंग है वॉश बोरिंग से हमें डिस्टर्ब्ड सैंपल मिलेगा। क्लियर? पहली बात क्या, डिस्टर्ब्ड सैंपल मिलेगा। दूसरी बात, डिस्टर्ब में भी कौन सा सैंपल मिलेगा सर? डिस्टर्ब में भी नॉन रिप्रेजेंटेटिव सैंपल मिलेगा। तो याद रखिए वॉश बोरिंग से कैसा मिलेगा आपको, डिस्टर्ब, और डिस्टर्ब में भी नॉन रिप्रेजेंटेटिव सैंपल मिलेगा वॉश बोरिंग में। ओके, और वॉश बोरिंग सर किस लिए यूज होती है, ये भी सवाल आ चुका है। तो देखिए मैं आपको फिर यहाँ लिख दे रहा हूं sir, wash boring ground water table पता निकाल करने के लिए या निकालने के लिए यूज की जाती है वॉश बोरिंग। ठीक है, ठीक है। मैंने आपको एक बताया था ऑगर बोरिंग कैसे, देखो ऐसे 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 एक ये स्क्रू टाइप, स्क्रू के जो रहते हैं ना थ्रेड्स, वैसे एक स्ट्रक्चर होता है। हाँ सर होता है। ये कैसा, इस, इस क्या कहते हैं इंस्ट्रूमेंट को क्या बोलते हैं आप सर? सॉइल ऑगर। क्या बोलते हो सर? सॉइल ऑगर। इसको यूज करते हैं। इससे भी कैसा सैंपल मिलेगा? इसको घुमा घुमा के सॉइल में डालोगे, हाँ डालोगे, तो इससे कैसा डिस्टर्ब मिलेगा कि अनडिस्टर्ब? सर देखने से ही पता चल रहा है, जब ये गोल गोल करेगा सॉइल को रिमोल्ड कर देगा, डिस्टर्ब सैंपल मिलेगा। तो ऑगर बोरिंग, वॉश बोरिंग से हमें डिस्टर्ब सैंपल मिलता है, और अनडिस्टर्ब के लिए आपको थिन वॉल सैंपलर्स यूज करने पड़ते हैं। सब कुछ बता दिया मैंने आपको, एक छोटा सा एक पार्ट है। आपको क्या करना है, आपको रिवाइज कर लेना है सारा बोरिंग के बारे में या एक्सप्लोरेशन के बारे में सब कुछ याद कर लेना है। रिवाइज करोगे बन जाएगा। चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्या wash boring is recommended to obtain the undisturbed? नहीं भाई, ये तो गलत बात लिखी है, गलत बात लिखी है। तो जब ए इज रॉन्ग हो जाता है, असर्शन जब रॉन्ग हो जाता है, तो हम जानते हैं कि हमारा डी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। तुरंत हम लगा देंगे डी ऑप्शन करेक्ट। देख लो, अब बोल रहा है reason in wash boring water pumped through the hollow drills. ये प्रोसीजर लिखा है वॉश बोरिंग का, याद कर लो। पहली बार पढ़ रहे हैं ना, टफ लगेगा, पहली बार देख रहे हो तो टफ लगेगा, बस पढ़ लो। दो बार पढ़ोगे, तीन बार पढ़ोगे तो ये फैमिलियर हो जाओगे, तो ये लगेगा कि अच्छा वॉश बोरिंग में तो ऐसा होता है। हाँ देखो, आपने ऐसे प्लेट लोड टेस्ट का प्रोसीजर पहली बार पढ़ा होगा, टफ लगा होगा ना, फिर पता चल गया कि 300 से 350 एमएम की हम प्लेट लेते हैं, फाउंडेशन लेवल पर रखते हैं, उससे हम लोड और सेटलमेंट का कर्व बनाएंगे, ऐसे हमें पता चल जाएगा। प्लेट लोड टेस्ट से हम तीन चीज निकाल सकते हैं, याद हो गया, बार बार पढ़ा याद हो गया, ऐसे इसको बार बार पढ़ोगे याद हो जाएगा। चलो देखो, in wash boring water pumped through the hollow drills rods, hollow drill rods emerges through the ports of the chopping bit, chopping bit carrying disintegrated soil fragments, carrying disintegrated soil के fragments तो टूट ही जाएंगे ना वॉश बोरिंग बोरिंग में, क्यों? डिस्टर्ब्ड सैंपल जो मिल रहा है। हाँ, तो आपको क्या करना है, इसके शॉर्ट नोट्स या फिर इसको थॉरली पढ़ लो आप, ठीक है।
और इमेजेस देखिएगा, इमेजेस देखोगे तो आपके माइंड में छप जाएगा। जैसे ये आपने आप याद रहेगा कि ऐसे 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 घुमा के डालना है, क्या ऑगर बोरिंग, ये ऑगर है, ये सॉइल ऑगर है, ये आपके माइंड में आ गया ना। ऐसे ही आपको क्या, ऐसे ही आपको दिख जाएगा वॉश बोरिंग कैसे करते हैं, आप एक बार देख लोगे याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ूं। ओके, क्वेश्चन नंबर 388 क्या असर्शन बोल रहा है, if the water table is very near to the subgrade of the road it will ultimately cause cracking of the road surface. Reason में the consistency of the soil will change from plastic limit to state leading to its volumetric decrease. आप एक बात बताइए, एक सबग्रेड है, रोड की बात करते हैं, रोड, रोड में जो सबग्रेड नीचे अर्थ फिल रहता है वो सबग्रेड है, ठीक है। जो सबग्रेड है उधर पर अगर वाटर टेबल आ जाए, उसके पास में क्या है सर, उसके पास में अगर वाटर टेबल आ जाती है तो क्या होगा, वाटर टेबल आई मतलब पानी आ गया सॉइल में, तो पानी की टेंडेंसी है फैलने की, पानी चाहता है फैलना। जैसे ही पानी फैलेगा तो क्या होगा सर, जो वॉइड्स में पानी पानी अब फैलने लगा तो वॉल्यूम एक्सपांड करने लगेगा सबग्रेड का। जैसे ही वॉल्यूम एक्सपांड करेगा तो क्या, एक बात बताइए, क्रैकिंग आएगी क्या? हाँ सर, क्रैकिंग आने लगेगी सबग्रेड में। तो वही तो लिखा है पहले स्टेटमेंट में कि if the water table is very near to subgrade of the soil it will ultimately cause cracking of the road surface. हाँ सर, क्यों हुआ ऐसा? अभी तक जैसे मान के चलिए सॉइल प्लास्टिक स्टेट में थी, प्लास्टिक स्टेट मतलब क्या, सॉइल सेमी सॉलिड स्टेट में थी। अब क्या हुआ सर, सेमी सॉलिड नहीं, प्लास्टिक स्टेट में थी। अब क्या हुआ, वाटर आ गया, वाटर आ गया मतलब प्लास्टिक लिमिट से सॉइल की लिक्विड लिमिट पर आ गई सॉइल। क्यों? पानी ही पानी हो गया अब। तो जैसे ही पानी पानी आए तो कंसिस्टेंसी क्या हो गई सॉइल की, बहुत ज्यादा सॉइल बहने लगी, शियर स्ट्रेंथ जीरो तक पहुँचने लगी। तो क्या हो जाएगा सर, तो क्या होगा सर, वॉल्यूम एक्सपांड होने लगा। तो वही लिखा है, the consistency of the soil will change from plastic to liquid state leading to its volumetric decrease. Clear बात है? हाँ सर क्लियर बात है। बीच में आपने बिकॉज लगा के पढ़ा था तो आपको पता चला कि दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली तो सही थे, साथ ही साथ ये एक्सप्लेन कर रहा है रीजन किसको, असर्शन को। So option number A is correct. Okay चलिए आगे बढ़ो। क्वेश्चन 389 क्या बोल रहा है, assertion, foundation on expansive soils must be designed for for designed for as high as bearing pressure as possible, consistent with bearing capacity and settlement requirement. सही बात है ना? हाँ, क्या एक्सपेंसिव सॉइल पर अगर आप फाउंडेशन डिजाइन कर रहे हो तो आप क्या चाहोगे कि उसकी बियरिंग कैपेसिटी बहुत ज्यादा हो, एज हाई एज पॉसिबल हो, सेटलमेंट और क्या आपकी सेटलमेंट रिक्वायरमेंट उसकी बहुत, मतलब आप चाहते हो कि उस पर बियरिंग प्रेशर जो आ रहा है आप हाई से हाई के लिए डिजाइन करने के फ्री हो जाओ, क्यों? उससे ज्यादा अगर आ गया तो, तो ठीक है, नहीं तो उससे कम के लिए तो आप सेफ हो। हाँ सर, उसके लिए कम से हम सेफ हैं, इसलिए हम चाहते हैं बियरिंग कैपेसिटी ज्यादा हो सॉइल की, और उसके लिए हम फाउंडेशन डिजाइन करते हैं। किस केस में? एक्सपेंसिव सॉइल केस में। क्यों? एक्सपेंसिव सॉइल की टेंडेंसी है वॉल्यूम चेंज होने की। क्यों? क्योंकि एक्सपेंसिव सॉइल में एक क्ले मिनरल मॉन्टमोरिलोनाइट पाया जाता है, जो क्या करता है, वो जो वाटर क्रिस्टल ऐसे अट्रैक्ट कर लेता है और उसकी बॉन्ड जैसे ही पानी मिलता है जल्दी से टूट जाती है और वॉल्यूम क्या हो जाती है, एक्सचेंज होने लगती है, बढ़ने लगती है। इसलिए हम फाउंडेशन में चाहेंगे कि बियरिंग कैपेसिटी ज्यादा हो। कब? एक्सपेंसिव सॉइल के केस में। रीजन क्या लिखा है? Lightly loaded single and two storied buildings experience maximum damage when built on expensive soil. Yes, तो यही बोल रहा है कि जो lightly loaded and two storied building experience maximum maximum damage when built on expensive soil. हाँ, अगर एक्सपेंसिव सॉइल में लाइटली लोडेड बिल्डिंग आप बना दोगे तो उसमें क्या, उसमें सर मैक्सिमम डैमेज वो एक्सपीरियंस करेंगे। तो ये दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली करेक्ट हैं। लेकिन आप एक बात बताइए कि एक बात बताइए कि ये दोनों, ये इसको एक्सप्लेन कर रहा है क्या? नहीं सर, एक्सप्लेन नहीं कर रहा। तो option number B is correct. Okay, ठीक है, चलिए क्या बोल रहा है assertion? The possibility of question number 390। हम लास्ट सवाल पर आ गए हैं हमारे सेशन के, और soil mechanics जो हमने शौर्य सीरीज में ली है उसके ये लास्ट सवाल है। आप रिवीजन कर रहे होंगे, आपको एग्जाम सीरियसली देना है। अगर जो जो सीरियस है वो तो रिवाइज कर रहे हैं, और जो अगर सीरियस नहीं है तो वो तो ऐसे देख रहे हैं, पढ़े होके देख रहे हैं भाई। तो आपको क्या करना है, फिर से इस पूरी सीरीज को, मैंने करीब करीब 19 लेक्चर लिए हैं, 19 लेक्चर मतलब 19 घंटे की बात है, ये लेक्चर थोड़ा बड़ा हो सकता है, तो आपको 1.52 पर एक बार और देख लेना है। अब आपको पेन नहीं, आप बस ऐसे ही देख लीजिए, आपका रिवाइज हो जाएगा। एक सब्जेक्ट पक्का सॉइल कितना इंपॉर्टेंट है, आप अगर तैयारी कर रहे हैं, प्री तो निकाल के आए हैं, आपको पता है कि कितना इंपॉर्टेंट है, तो आपको बस अब उठ जाना। ठंड लग रही होगी, रजाई में छुप के भी देख रहे होंगे कई लोग, लेकिन नहीं, अब मेन टाइम आ गया है। मेन टाइम में मेहनत इतनी करो, नौकरी इसी बार लो, क्योंकि बार बार मौका नहीं मिलता है। इतना अनएम्प्लॉयमेंट है, अगर आप इस स्टेज पर आ गए आप बिल्कुल नौकरी लेकर जाइए। इस सबसे मतलब आराम करने से कुछ नहीं होगा, इस सबको रिवाइज करिए, बार बार रिवाइज करिए, शॉर्ट नोट्स रिवाइज करिए, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को कंप्लीट करते हैं। क्या assertion? The possibility of a piping failure in earth dam is more if black cotton soils is the foundation material. तो ये सही बात है क्या? हाँ सर, अगर ब्लैक कॉटन सॉइल है तो वॉल्यूम चेंज क्या ज्यादा, क्रैकिंग ज्यादा, तो पाइपिंग फेलियर क्या होगा, ज्यादा होगा। ओके, तो स्टेटमेंट असर्शन तो सही लिखा है। रीजन क्या, the highly expensive black cotton soils are the most common soils wherever basalt rock is present. तो हाईली एक्सपेंसिव कॉटन सॉइल क्या है, are the most common soils हैं। हाँ, मोस्ट कॉमन सॉइल हैं जहां बेसाल्ट रॉक आर प्रेजेंट। क्यों एक्सपेंसिव जो ब्लैक कॉटन सॉइल है वो किस पर ही, बेसाल्ट रॉक या फिर ट्रैप सॉइल, ट्रैप रॉक्स पर ही तो पाई जाती हैं। हाँ, तो स्टेटमेंट सही है क्या? हाँ बिल्कुल सही है, लेकिन ये इसको एक्सप्लेन कर रहा है क्या? एक्सप्लेन तो नहीं कर रहा। क्यों? बिकॉज करके हम पढ़ेंगे। देखो फिर से लास्ट, लास्ट क्वेश्चन है, फिर से पढ़ो क्या, the possibility of a piping failure in earth dams is more if black cotton soils is the found in is the foundation material. अगर foundation material black cotton soil है तो पाइपिंग फेलियर ज्यादा हो की टेंडेंसी ज्यादा होती है, क्योंकि, क्योंकि the highly expensive black cotton soils are the most common soils where basalt rock is present. ये रीजन है क्या? नहीं, दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली तो सही हैं, लेकिन ये इसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा, इसलिए option number B is correct. चलिए यहाँ पर हमारा ये सेशन भी खत्म होता है और ये सीरीज जो soil mechanics की है, शौर्य सीरीज soil mechanics सब्जेक्ट भी खत्म होता है। मैं आपसे रिजल्ट चाहता हूं, इतनी अगर मेहनत की है तो इस बार ही सिलेक्शन लेकर निकलिए। आप बार बार, मतलब एक बार मेहनत करनी है यार, एक बार मेहनत करिए और सिलेक्शन लेकर निकलिए, ठीक है। चलिए अभी तक मैंने आपको अपना नाम तो नहीं बताया था, लिखा तो है, फिर भी देखिए मैं अपना नाम बता देता हूं आपको जाते जाते। तो this is Abhishek Srivastava signing off with this session. Okay, मिलेंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट सेशन में जब मैं लेकर आऊंगा, तब तक के लिए रिवीजन करते रहिए और तैयारी जोरदार करिए और इसी बार नौकरी लेकर निकलिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो आपको लाइक करना है, लाइक करिए, कमेंट जरूर करिए, कमेंट में क्या डाउट्स पूछिए और आपको कैसा लगा सेशन का एक्सपीरियंस कैसा था वो बताइए, ठीक है। अगर Pdf चाहिए सारे सेशंस की तो आपको इस हमारा टेलीग्राम चैनल है, आपको Pdf मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करिए, नो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा लीजिएगा, उससे क्या होगा आपको जब भी लेक्चर आएगा पता चल जाएगा। कहीं तो जागते नहीं है ना, जागते नहीं है कि कब लेक्चर आ रहा, पता नहीं चलता है, इसलिए आप ये कर लीजिए, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद।